चलो अब हम लोग हम लोग का आयरन कार्बन डायग्राम फिनिश हो गया। अब इनिशियली जाके देखो, जब हम फेरस एलॉयज पढ़ा रहे थे तो उस टाइम हम क्लासिफिकेशन कैसे किए थे। फेरस एलॉयज का जब हम क्लासिफिकेशन करवा रहे थे तो सबसे पहला हमारा था रॉट आयरन, फिर सेकंड में था कास्ट आयरन और थर्ड में था स्टील। ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे। पहले रॉट आयरन को देखेंगे, इसका कंपोजिशन क्या होता है, प्रॉपर्टीज क्या होता है, एप्लीकेशन क्या होता है। कास्ट आयरन का कंपोजिशन, प्रॉपर्टी, एप्लीकेशन और इसका कितना टाइप्स होता है। और फिर स्टील का हम लोग देखेंगे proper classification, composition, properties, application. ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से अब जो हम सेक्शन पढ़ाएँगे वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है,
Yes sir.
क्योंकि इसमें जो कंपोजिशन पार्ट रहेगा उसको समझना बहुत जरूरी है। कंपोजिशन को दिमाग में रखना पड़ेगा कि हाँ किस मटेरियल का कंपोजिशन क्या होता है। तो सबसे पहला है रॉट आयरन। देखो हम यहाँ पे डिटेल में समझा देंगे, एक एक पॉइंट को हम समझा देंगे और इसका नोट्स हम दे देंगे। ठीक है, क्योंकि अगर हम लिखवाने लगेंगे फिर बहुत टाइम लग जाएगा। क्योंकि अगर हम लिखवाना छोड़ देते हैं तो फिर ये सब टॉपिक बहुत ही तेजी से कंप्लीट होगा। ठीक है, केवल ये सब समझने का जरूरत है और जो यहाँ हम समझाएँगे वही नोट्स में लिखा हुआ रहेगा। तो जितना अगर हम लिखवाने में ध्यान नहीं देंगे, सिर्फ समझाने में देंगे तो टॉपिक जल्दी कंप्लीट होगा। ठीक है,
Yes sir.
तो यहाँ पे जो हम पढ़ाएँगे उसको तुम लोग रफली जैसे हम यहाँ नोट करेंगे वैसे ही नोट करते जाना, बाद में फिर नोट्स मिलेगा उसको फेयर करते जाना बाद अपना अलग कोई कॉपी में। यहाँ पे बस जो जो हम पढ़ाएँगे वो सब देखते जाना क्या होता है। तो रॉट आयरन का सबसे पहले हम कंपोजिशन की बात करते हैं। तो हम पहले ही बताए थे, ये पहला पॉइंट, ये प्योरेस्ट फॉर्म होता है आयरन का।
Yes sir, zero point zero eight से लेकर जीरो पॉइंट जीरो टू तक।
ठीक है, और इसमें परसेंटेज ऑफ कार्बन कितना होगा? Percentage of carbon
zero point zero eight से
डायरेक्ट हम लोग लिखते हैं up to point zero two.
Yes sir.
ठीक है, पॉइंट जीरो टू परसेंट तक अगर कार्बन होगा तो उसको हम लोग बोलते हैं रॉट आयरन, और ये हमारा प्योरेस्ट फॉर्म होता है आयरन का। ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तो यहाँ से पूछेगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखें, हम्म,
सर अ, उसमें एक क्वेश्चन था कि carbon percentage up to two two point one percent, तो उसमें जो मेरा जो आएगा उसमें स्टील ही होगा ना?
हाँ, up to two पॉइंट, अप टू मीन्स होता है कि इससे कम, इतना या इससे कम।
up to लिखा हुआ।
ठीक है, अप टू का मतलब यही होता है इससे कम या फिर इतना तक, तो वो हमारा स्टील हो जाएगा।
यस सर। यस सर, स्टील ही मारे थे सर।
ठीक है।
अब देखो देखो इसमें ऐसा नहीं है कि और केवल कार्बन होता है होता है मेरा सिलिकॉन भी होता है, मैंगनीज भी होगा, एमएन, ये हमारा मैंगनीज होता है, ठीक है, एमएन, ये सब भी होता है, लेकिन ये सब बहुत ही कम होता है, ठीक है, इसलिए हम लोग ये सब पे इसको फोकस नहीं करते हैं, ठीक, बहुत ही कम होता है। और ये जनरली क्या होता है, अगर हम आयरन बना रहे हैं तो उसमें ये सब ऑटोमेटिकली आएगा, इंट्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है, ये हम बाहर से नहीं मिला रहे हैं, सिलिकॉन या मैग्नीशियम हम बाहर से नहीं कर रहे, जब हम आयरन का प्रोडक्शन कर रहे हैं रॉट आयरन का, उस वक्त ऑटोमेटिकली ये सब एलिमेंट्स जो है वो इसमें इंट्रोड्यूस हो जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारा इम्प्योरिटीज रहा और भी बहुत सारा एलिमेंट्स बन जाता है, तो ये सब हमारा उसमें प्रेजेंट रहता है, लेकिन बहुत ही कम क्वांटिटीज में, ठीक है।
Yes.
फिर एक इसमें क्या होता है, एक इसमें जो स्लैग बनेगा, देखो आयरन का जब हम लोग प्रोडक्शन करते हैं उसमें स्लैग भी बनता है, ठीक है, जो इम्प्योरिटीज रहेगा, इम्प्योरिटीज हमारा लाइम स्टोन सब के साथ रिएक्शन करके स्लैग भी बनाएगा, ठीक है। तो इसमें जो स्लैग बनता है, ये जो स्लैग होता है वो हमारा लगभग थ्री परसेंट तक होता है, ठीक है, और वो हमारा जो स्लैग है वो हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, three percent slag distributed in iron matrix.
Distributed means sir?
यानी कि वो जैसे ये अगर आयरन है हमारा, डिस्ट्रीब्यूटेड मींस वो वहां पे फैला हुआ है पूरा, यहाँ पे इस तरह से स्लैग डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, तो ये मतलब इस टाइप से इसमें मिला हुआ है पूरा, डिस्ट्रीब्यूटेड है, मिक्स है पूरा, ठीक है।
Yes.
और आयरन मैट्रिक्स, मैट्रिक्स उसको बोलते हैं जो बहुत ही ज्यादा परसेंटेज में होता है। तो अगर हम रॉट आयरन की बात करें तो इसमें आयरन कितना है, लगभग 99 पॉइंट मेरा 99% से एबव है, ठीक है। तो जो बहुत मैक्सिमम परसेंटेज में होता है उसको हम लोग मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है।
Yes.
तो आयरन का मैट्रिक्स जो होगा, मैट्रिक्स कहने का मतलब कि आयरन जो मेन यहाँ पे है वो आयरन है, जो लगभग 99% है, इसलिए हम लोग उसको मैट्रिक्स बोल रहे हैं। और उसमें हमारा ये जो स्लैग होता है ये यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है अप्रॉक्स थ्री परसेंट, ठीक है। इसमें हम लोग कंप्लीटली स्लैग को बाहर नहीं करते हैं रॉट आयरन में, थोड़ा सा हम लोग स्लैग को रखते हैं। इसका अपना एडवांटेज है स्लैग को रखने का कि जब स्लैग उसमें होता है तो क्या होता है, एक हमारा यहाँ पे अपीयरेंस मिलता है, उस अपीयरेंस को हम लोग बोलते हैं फाइब्रस अपीयरेंस, ठीक है। रॉट आयरन जो हमारा है वो फाइब्रस अपीयरेंस उसमें होता है, फाइबर जैसा नजर आएगा। और इस फाइबर अपीयरेंस कहाँ से आ रहा है, क्योंकि स्लैग उसमें डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तीन परसेंट स्लैग के डिस्ट्रीब्यूशन होने की वजह से रॉट आयरन का अपीयरेंस फाइब्रस होता है, और इसके वजह से क्या होता है, रॉट आयरन में एक प्रॉपर्टी इंपार्ट हो जाता है, उसके कारण वो फैटिग लोडिंग को विथस्टैंड कर सकता है।
Thirty.
Fatigue mean cycling loading, ठीक है। तो रॉट आयरन क्या है, फटीग लोड को विथस्टैंड कर सकता है अच्छे तरह से। तो फटीग लोडिंग में हम लोग इसका एप्लीकेशन कर कर पाएँगे। अगर कोई कंपोनेंट बनाना है जहाँ पे फटीग लोडिंग आएगा तो हम लोग उस वहाँ पे रॉट आयरन को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो स्लैग डिस्ट्रीब्यूट होने का एडवांटेज यही है कि उस रॉट आयरन का अपीयरेंस जो होता है वो फाइबर जैसा नजर आएगा और उसके वजह से वो फटीग लोड को विथस्टैंड कर सकता है। नेक्स्ट फिर देखो, नेक्स्ट हो जाएगा मेरा। तो अब देखते हैं, ये बेसिक हो गया इंट्रोडक्शन रॉट आयरन का कि ये प्योरेस्ट फॉर्म होता है आयरन का, कार्बन अप टू 0.02% होता है। इसमें अदर एलिमेंट्स भी होता है, सिलिकॉन, मैग्नीज, फास्फोरस, ये सब भी बहुत कम अमाउंट में होता है, लेकिन ये हम लोग बाहर से नहीं ऐड करते हैं, ये ऑटोमेटिकली उसमें प्रेजेंट रहता है और इसका कोई खास इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद इसमें एक स्पेशल केस होता है कि जो स्लैग होता है वो 3% स्लैग इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड रखते हैं हम लोग, ताकि उसका अपीयरेंस फाइब्रस हो जाए और वो फटीग लोडिंग को विथस्टैंड कर सके। अब कुछ ये इंट्रोडक्शन हो गया, अब कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं रॉट आयरन का, क्या क्या प्रॉपर्टीज है। तो अगर हम रॉट आयरन का प्रॉपर्टीज देखें तो पहला हमारा हो जाएगा फाइब्रस अपीयरेंस, और इस फाइब्रस अपीयरेंस होने की वजह से ये फटीग लोड को विथस्टैंड करेगा, विथस्टैंड फटीग लोडिंग, ठीक है। सेकंड, ये चूँकि कार्बन का परसेंटेज बहुत कम है इसलिए ये सॉफ्ट होगा, डक्टाइल होगा, ठीक है, टफनेस इसका अच्छा होगा, ठीक है। ये सब प्रॉपर्टी जो है वो लो कार्बन का प्रॉपर्टी है। अगर कार्बन का परसेंटेज कम होगा सॉफ्ट होगा, डक्टाइल होगा, टफनेस होगा। कार्बन बढ़ा देंगे हार्ड हो जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा, ये सब प्रॉपर्टीज उसमें आ जाएगा। फिर मेलिएबल भी होगा, मेलिएबिलिटी इसका अच्छा होगा, ठीक है। और नेक्स्ट इसका प्रॉपर्टी है कि ये सडन और एक्सेसिव लोड को विथस्टैंड कर सकता है। यहाँ पे हम लिख सकते हैं withstand sudden and excessive load. देखो ये सडन और एक्सेसिव जो लोड है, इसके कहने का मतलब हो गया इसको विथस्टैंड करने के लिए क्या चाहिए, सडन और जो अचानक लोड पड़ रहा है, जैसे एक मटेरियल इसमें क्या हुआ, इम्पैक्ट लोड आ रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सडन या एक्सेसिव लोड। तो इसको विथस्टैंड करने के लिए टफनेस चाहिए मटेरियल में, और ये इस मटेरियल में है, इसलिए सडन एंड एक्सेसिव लोड को ये विथस्टैंड कर सकता है।
एक इसका एक प्रॉपर्टी होता है कि इजिली फोर्ज्ड किया जा सकता है, इजिली फोर्ज्ड एंड वेल्डेड। अगर हमको वेल्डिंग करना है रॉट आयरन का तो वो आसानी से किया जा सकता है। अगर दो रॉट आयरन के कंपोनेंट को वेल्डिंग के थ्रू जोड़ना है तो ये हम इजिली इसमें कर सकते हैं। फोर्जिंग क्या हुआ? फोर्जिंग जो किसी भी चीज को शेप दे देना। अगर रॉट आयरन का एक कोई कंपोनेंट है, हम इससे कुछ स्पेशल शेप का बनाना चाहते हैं तो इसको क्या पीट पीट के हम उस शेप में कर सकते हैं, तो वो होता है फोर्जिंग। स्मिथ फोर्जिंग जो हम लोग मार्केट में सिंपली देखते हैं वो क्या करता है, कोई चीज को गर्म कर दिया थोड़ा, उसके पीट पीट के उसको शेप दे दिया, तो वो उसे को हम लोग बोलते हैं फोर्जिंग। तो यहाँ पे फोर्जिंग और वेल्डिंग इसका आसानी से किया जा सकता है रॉट आयरन का, ठीक है, क्योंकि जैसे जैसे कार्बन का परसेंटेज बढ़ेगा फोर्जिंग कर पाना और वेल्डिंग कर पाना डिफिकल्ट होते जाएगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फोर्जिंग और वेल्डिंग हम आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद रॉट आयरन का एक प्रॉपर्टी होता है कि ये जो है वो प्रोटेक्टिव कोटिंग को ये होल्ड कर सकता है, प्रोटेक्टिव कोटिंग को, ठीक है। कहने का मतलब अगर हम किसी रॉट आयरन में इसमें कोई कोटिंग हम लगा रहे हैं तो ये उस कोटिंग को होल्ड कर लेगा, मतलब कि ये इसमें आसानी से हम कोटिंग को लगा सकते हैं, ठीक है। प्रोटेक्टिव कोटिंग हम कोई लगाना चाहें तो रॉट आयरन को अगर हमको कोरोजन से बचाना है, क्योंकि ये प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन है या रस्टिंग होने का चांसेस ज्यादा होगा, तो अगर हम उसमें किसी तरह का कोटिंग करना चाहेंगे, मान लो पेंट कर दी हम, तो पेंट अगर हम लगाएँ और वो अगर पेंट इसमें चिपकेगा ही नहीं, वो अगर उसे छोड़ देगा तो वो उसको ठीक से प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। तो ये रॉट आयरन का प्रॉपर्टी होता है कि वो पेंट अगर हम उसमें करेंगे तो उस पेंट को होल्ड कर लेगा, मतलब उसमें वो अच्छे से चिपक जाएगा पेंट मेरा। उसके बाद देखो हीट एक प्रॉपर्टी होता है कि हम रॉट आयरन को हीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। हम लोग जब देखेंगे heat treatment process, heat treatment का देखो मेन पर्पस होता है, हीट ट्रीटमेंट का पर्पस होता है कि हम मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को इंप्रूव कर सकें। कोई मटेरियल का अगर स्ट्रेंथ कम है, ठीक है, स्ट्रेंथ और हार्डनेस कम है, तो उस स्ट्रेंथ एंड हार्डनेस को हम बढ़ा सकते हैं हीट ट्रीटमेंट करके। ये हम लोग देखेंगे कैसे बढ़ाएँगे। उसके बाद अगर कोई मटेरियल में ब्रिटल है, ठीक है, हमें इसका डक्टिलिटी बढ़ाना है, तो हम लोग वो भी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस से कर सकते हैं। तो हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस से हम उसका मैकेनिकल प्रॉपर्टीज किसी भी मटेरियल का इंप्रूव कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे रॉट आयरन जिसका कार्बन परसेंटेज मेरा रॉट आयरन को हीट ट्रीटमेंट कर पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसका हार्डेनेबिलिटी देखो, हीट ट्रीटमेंट करने के लिए मटेरियल में हार्डेनेबिलिटी होना चाहिए। हार्डेनेबिलिटी क्या होता है ये हम पढ़ाए हैं, हार्डेनेबिलिटी प्रॉपर्टी कि कितना डेप्थ तक हम उसे हार्डन कर सकते हैं। एक अगर हमारे मटेरियल है तो हम उसे कितना डेप्थ तक हार्डन कर सकते हैं, ठीक है, वो प्रॉपर्टी कहलाता है हार्डेनेबिलिटी। तो रॉट आयरन सब में का हार्डेनेबिलिटी बहुत ही कम है।
ठीक है? तो हम लोग रॉट आयरन का जनरली हीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। उसी तरह हम लोग देखेंगे आगे जब स्टील में पढ़ेंगे लो कार्बन स्टील तो वहाँ पे भी उसका परसेंटेज कम होता है, इसलिए वहाँ पे भी हम लोग हीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। तो जहाँ जिस मटेरियल का हार्डेबिलिटी कम होगा उसका हम लोग हीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। तो रॉट आयरन का हार्डेबिलिटी जनरली कम होता है, इसलिए हम लोग उसका हीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। तो हीट ट्रीटमेंट करके अगर हम उस मटेरियल का स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहें या हार्डनेस बढ़ाना चाहें तो वो नहीं बढ़ा पाएँगे हम लोग, ठीक है? तो ये सब बेसिक कुछ प्रॉपर्टीज है। देखो इसमें इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है कि कहाँ हमें अगर कुछ प्रॉपर्टीज दे दिया कि इनमें से कौन सा रॉट आयरन का प्रॉपर्टीज नहीं है या फिर इनमें से कौन सा रॉट आयरन का प्रॉपर्टीज है, तो वो सब यहाँ से हम लोग देख सकते हो। बहुत ये सारा डिटेल में याद रखने की जरूरत नहीं है कि फाइब्रस अपीयरेंस होता है तो मेरा फैटिग लोडिंग है, ये सब सेमेस्टर में अगर पूछ दे कि रॉट आयरन के बारे में बताइए, उसका प्रॉपर्टीज क्या है, एप्लीकेशन क्या है, तो वो सब के लिए ये सब जरूरी हो जाता है। लेकिन ऑब्जेक्टिव देखा जाए तो ये, ये सब ऑब्जेक्टिव में कभी नहीं पूछा जाता है कि फाइब्रस अपीयरेंस होता है या फिर क्या होता है इस टाइप का, इसे बहुत कम ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है। लेकिन चूँकि हम लोग को सेमेस्टर पूरा थ्योरी को डिटेल में पढ़ना है, इसलिए हमें पढ़ना पड़ेगा कि इसका क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है। तो जनरली लो कार्बन है तो सॉफ्ट होगा, डक्टाइल होगा। देखो यहाँ पे पॉइंट को लगाना पड़ेगा, कार्बन लो है तो सॉफ्ट होगा, डक्टाइल होगा, टफ होगा, मेलेबल होगा। टफनेस अच्छा है तो सडन और एक्सेसिव लोड को ले सकता है। फिर इसका एक स्पेशल प्रॉपर्टी आता है कि प्रोटेक्टिव कोटिंग को होल्ड कर सकता है, फोर्जिंग हम इसका कर सकते हैं, वेल्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद फाइब्रस अपीयरेंस होता है ड्यू टू स्लैग डिस्ट्रीब्यूशन, तो इसलिए ये फैटिग लोड को अच्छे से लेगा। इसका हार्डेबिलिटी कम होता है, इसलिए हीट ट्रीटमेंट हम लोग इसका नहीं कर सकते। तो ये सब कुछ प्रॉपर्टीज हो गया। इंटरलिंक करना पड़ेगा सारा चीज को यहाँ पे। इसको पूरी तरह से समझने के लिए अभी तो पूरा नहीं दिमाग में रहने वाला है, नहीं समझ में आएगा, लेकिन इंटर रिलेट जब धीरे धीरे करने से समझ में आ जाएगा कि इंटर रिलेट कैसे करना है प्रॉपर्टीज को, उस टाइम क्लियर होते जाएगा। ठीक है, अब इसका कुछ एप्लीकेशन देख लेते हैं कहाँ पे रॉट आयरन का यूज होता है। तो इसका यूज है रिवेट्स बनाने में होता है, बार्स ऑफ बोल्ट, बोल्ट का अगर कोई बार है तो उसे हम लोग बनाते हैं इसके थ्रू, रॉट आयरन के थ्रू। पाइप हम लोग बना सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका वेल्डिंग किया जा सकता है और थ्रेडिंग हम लोग इसका कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे हम लोग पाइप्स बना सकते हैं। फिर इसका एप्लीकेशन चेन्स में हम लोग कर सकते हैं, क्रेन का हुक्स जो होता है उसमें हम लोग कर सकते हैं।
और फिर अगर कोई फोर्जिंग ऑपरेशन हो रहा है तो वहाँ पे हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये इजिली फोर्ज्ड किया जा सकता है रॉट आयरन ठीक है? तो ये सब कुछ बेसिक एप्लीकेशंस हो गया। Rivets bars of bolts pipes chains crane hooks forging operations अगर कहीं हो रहा है तो वहाँ पे अगर हमें कोई मटेरियल का चाहिए तो हम रॉट आयरन का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है? ये सब देखो, ये सब जो पार्ट है ना, ये कभी भी ऑब्जेक्टिव में नहीं आता। अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी देखा जाए तो वहाँ पे ये सब नहीं पूछता है। ठीक है? लेकिन थ्योरिटिकल यहाँ पढ़ना है, हमें सेमेस्टर के लिए पढ़ना है तो यहाँ पे तो हमें सारा डिटेल में पढ़ना ही पड़ेगा क्या क्या होता है। क्योंकि इतना सारा एप्लीकेशन कुछ पार्टिकुलर एप्लीकेशन होता है जो पता होना चाहिए कि हाँ ये चीज़, ये मटेरियल किस चीज़ का बनता है। लेकिन डीपली हर एक चीज़ का याद रखना ये तो पॉसिबल है ही नहीं। तो इसलिए यहाँ पे हम लोग थ्योरी में पढ़ते हैं सारा, क्योंकि सेमेस्टर निकाल सेमेस्टर में अगर पूछ देगा रॉट आयरन का प्रॉपर्टी और एप्लीकेशन लिखे तो वहाँ लिखना पड़ेगा। इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में जनरली ये सब बहुत कम आता है, ठीक है? ना के बराबर ही आता है। तो रॉट आयरन का हम लोग कंपोजिशन देख लिए प्रॉपर्टी देख लिए एप्लीकेशन देख लिए।
यस सर
अब अगर बोलोगे तो नोट्स हम लिखवा देते हैं अभी या फिर सेंड करने बोलोगे तो सेंड कर देंगे।
सर सेंड कर दीजिए टाइम भी कम है सर।
अब बाकी सब बताओ
सर कुछ कुछ लिखवाते चलिए सर सर वो जो बोल रहा है ना उसका लिखा हुआ है एक बार पढ़ा हुआ है इसीलिए वो बोल रहा है सर।
कौन मेरा भाई मेरा थोड़ी ना पड़ा हुआ है जो नोट सर भेजेंगे उसको लिख लेना कॉपी पे समझा दिए ना सर।
अरे फिर भी यार अगर जो कॉपी में लिखा रहता है वो।
आप समझो यार टाइम कम है क्लियर नहीं हो पाएगा कोर्स समझते नहीं हो तुम लोग।
देखो देखो, हम ये नहीं बोल रहे कि हम कुछ लिखवा नहीं रहे। अभी हम क्या क्या लिखे हैं? यहाँ पे जो लिखे हम वही सारा फिर नोट्स में भी लिखवाएँगे। तो हम इसलिए बोलते गए कि अगर हम यहाँ पे समझा रहे हैं तो नोट करते जाओ।
सर
हम भी तो पॉइंट वाइज करके लिख रहे थे।
हेलो सर आवाज़ आ रही है?
क्या चीज़?
किसी का कॉल आ रहा है सर दिक्कत इसका म्यूट कर दीजिए।
चलो ठीक है, नोट करो, लिखो हेडिंग दो रॉट आयरन।
सर नोट सेंड कर दीजिएगा तो नहीं होगा।
तो अभी कोई बोल रहे हो कि तो लिखवा दीजिए।
सर समझा दीजिएगा नोट भेज दीजिएगा।
देखो यहाँ देखो हम अभी क्या किए हम रॉट आयरन को समझा रहे थे, इस टाइम देखो पॉइंट्स लिखते जा रहे थे, ठीक है।
हाँ सही है सर ऐसा ही पढ़ाई।
यहाँ पे जो पॉइंट्स हम लिख रहे हैं तुम लोग उसे नोट कर लो। यहाँ पे जो हम पढ़ा रहे हैं, जो भी बोर्ड में लिख रहे हैं उसे नोट कर लो। इसको फेयर मैनर में हम नोट्स और ग्रुप में डाल देंगे, उसको फेयर कर लेना। यहाँ तुम्हारा कम से कम पढ़ा हुआ रहेगा कि हाँ सर ये ये बताए थे रॉट आयरन में हमें, और वही चीज नोट्स में जब जब मिलेगा तो समझ में आ जाएगा कि सर वही हम जो वही सब हम फेयर करके अच्छे से लाइन वाइज लिखेंगे नोट्स में, बाकी बस डिफरेंस इतना ही रहेगा।
Yes sir.
तो यहाँ पे जब हम पढ़ा रहे हैं रॉट आयरन, पहला पॉइंट लिखे कि carbon point zero two percent होता है, तो वो भी तुम लोग नोट कर लो, सारा चीज नोट कर लो। उसके बाद बाकी जब नोट्स भेजेंगे उस टाइम तुम लोग नोट्स को पढ़ना और यहाँ पे जो पढ़ाए थे ये नोट किया हुआ रहेगा उसको देखना, देखना दोनों लगभग सेम रहेगा। तो यहाँ पे समझने के लिए वो पॉइंट है।
Okay sir.
हम तो ये नहीं बोल रहे कि तुम लोग बस यहाँ पे देखो सुनो और छोड़ दो, यहाँ हम जो भी लिख रहे हैं उसको नोट करो ताकि तुम लोग को याद रहेगा सर ये ये पॉइंट्स बताए थे, और यहाँ पे हम समझा रहे हैं तो वो तुमको ज्यादा याद रहेगा। फिर नोट्स उसको फेयर करना है बस।
यस सर अगला टॉपिक समझाइए।
अभी हम रॉट आयरन लगभग सब कुछ बता दिए और जितना कुछ यहाँ बताए वो सारा मेरा नोट्स वही नोट्स में है, कुछ अलग नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जो बता रहे हैं उसको भी नोट करते जाओ कॉपी में, क्लास के दौरान हम ये पढ़ा, ठीक है।
ठीक है। ठीक।
तो जो हम अभी टोटल पढ़ाए वही चीज नोट्स में है। यहाँ पे तो तुम्हें फेयर नहीं किया हुआ मिलेगा, नोट्स में फेयर किया हुआ मिलेगा। सब कोई किसी को कुछ अगर दिक्कत है तो बताओ, हम लिखवाने का लिखवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है सर। नहीं सर आगे।
सब कोई बताओ, क्योंकि एक लड़का का अगर हम मान के चलेंगे फिर बाकी लड़का बोलेगा कि सर नहीं मानते बात।
नहीं सर ठीक है ये नोट्स भेज दीजिएगा सर।
सर नोट सेंड कर दीजिएगा और उसके बाद समझा दीजिएगा।
नोट्स सेंड करने के बाद नहीं समझाएँगे हम, पहले समझा देंगे उसके बाद नोट्स सेंड करेंगे।
वो भी अच्छा है सर, लिखने में भी समझ में आ जाएगा।
अभी जैसे हम रॉट आयरन समझा दिए, तुम्हारे कॉपी में भी नोट रहेगा कि हाँ सर ये ये बता देते पॉइंट। जब नोट तुम लोग फेयर करोगे मेरा, उस टाइम देखोगे कि हाँ सर यही सब पॉइंट बता रहे थे, यही सब पॉइंट लिखा हुआ है, तो उसमें क्लियर आ जाएगा समझ में, ठीक है।
ठीक है सर.
अब देखो हम लोग रॉट आयरन हो गया कंप्लीट, अब हम लोग इंटर करते हैं कास्ट आयरन, क्योंकि ये सब पॉइंट केवल समझने वाला है, बाकी नोट्स फेयर करने वाला नोट्स तो मिल ही जाएगा, लेकिन समझ जाओगे तो नोट्स लिखने में और आसानी हो जाएगा जो भेजेंगे।
सर पहले ही नोट्स नोट्स भेज दीजिए।
अब देखो कास्ट आयरन क्या होता
जिस जो
नहीं, देखो नोट्स हम पहले भेज देंगे तो फिर उससे कोई फायदा नहीं है। यहाँ तुम लोग समझ जब जाओगे, एक बार समझ जाओगे उसके बाद जब नोट करोगे तो उसका बेनिफिट ज्यादा होगा। जब तुम नोट करने जाओगे नोट्स, उस टाइम पता चलेगा हाँ सर ये ये बता रहे थे।
ठीक सर, ठीक। ठीक है सर।
ऐसे पहले नोट करोगे फिर कुछ समझ में नहीं आएगा सर क्या क्या लिख दिए। ठीक है, देखो कास्ट आयरन हम लोग किसे बोलते हैं, ये हमारा सबसे पहला पॉइंट फेरस अलॉय होता है,
यस सर.
फेरस अलॉय होगा। कार्बन कितना होगा इसमें, ferrous alloy carbon
Up to six point six seven percent.
two two six point six seven percent होता है, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं कास्ट आयरन।
Sir इसमें अप टू भी लिख हम्म।
तो देखो कार्बन कितना होगा? दो से छह पॉइंट छह सात परसेंट, या फिर हम लोग बोल सकते हैं इसे more than two percent.
Yes sir.
ठीक है, तो ये सब जो हम पॉइंट लिखवा रहे हैं ये सब तुम लोग नोट करते जाओ, फिर जब फेयर करोगे देखना इसी को हम लैंग्वेज में लिखे हैं अच्छे से। अब देखो, देखो कार्बन कास्ट आयरन जो होता है वो दो से छह पॉइंट छह सात परसेंट तो होता है एक्चुअल में, लेकिन जब हम लोग कमर्शियल यूज करते हैं, मतलब जब हम इसका यूज करेंगे, कुछ इसका प्रोडक्ट तैयार करेंगे, तो उस वक्त हम लोग दो से चार पॉइंट पांच परसेंट ही लेते हैं। ठीक है, कमर्शियल यूज के लिए हम लोग दो से चार पॉइंट पांच परसेंट का ही प्रोडक्ट तैयार करते हैं, तो क्योंकि इससे अगर हम ज्यादा कार्बन बढ़ाना स्टार्ट करते हैं तो क्या होगा, वहां पे जो हमारा मटेरियल है बहुत ब्रिटल हो जाता है। ठीक है, अगर हम कार्बन इससे ज्यादा कर देंगे तो कार्ब ये जो मेरा मटेरियल है वो बहुत ज्यादा ब्रिटल हो जाएगा, फिर उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्योंकि मटेरियल में केवल ब्रिटलनेस होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम कोई प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं तो अगर वो बहुत ज्यादा ब्रिटल है फिर वो हम प्रोडक्ट बना ही नहीं सकते, उसका वो ब्रेक कर जाएगा तुरंत मटेरियल। थोड़ा सा उसमें हम लोड लगाएंगे, ब्रिटल मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम क्या होता है, कुछ ऐसा होता है। ठीक है, तो थोड़ा सा अगर बहुत ज्यादा ब्रिटल हो जाएगा तो हम थोड़ा सा उसमें लोड लगाएंगे यहीं पे जाके फेल कर जाएगा, तो फिर वो एप्लीकेशन का कोई पर्पस नहीं है अगर उससे कुछ बना रहे हैं तो। तो इसलिए हम लोग प्रैक्टिकली जो है कमर्शियल पर्पस के लिए two to two four point five बनाते हैं। ठीक है, इससे ज्यादा हम लोग नहीं जाते प्रैक्टिकल में, लेकिन अगर रेंज पूछिए तो two to six point six seven होता है। ठीक है, ये एक्सट्रीमली मेरा ब्रिटल होता है। अब देखो इसका कार्बन कितना हो गया, two to four point five percent practical हो गया। अब इसमें देखो कास्ट आयरन में और क्या क्या एलिमेंट्स होता है, कार्बन होता है two to two point four point five percent. ठीक है, अगर हम कंपोजिशन की बात करते हैं तो कंपोजिशन कास्ट आयरन का देखो हम लोग यहाँ पे जो भी मटेरियल पढ़ेंगे सारे का हम लोग कंपोजिशन देखेंगे, मतलब उसमें क्या क्या केमिकल कंपोजिशन है, उसका प्रॉपर्टीज देखेंगे और उसका एप्लीकेशन देखेंगे। ये तीन चीज हमें स्टडी करना है हर एक मटेरियल का। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे रॉट आयरन का लोग कंपोजिशन देखे, कुछ प्रॉपर्टीज देखे हैं, उसके बाद एप्लीकेशन देखे हैं क्या कहाँ कहाँ यूज होता है। उसी तरह कास्ट आयरन का हम लोग देख रहे हैं कि इसका कंपोजिशन क्या है। तो जनरल कंपोजिशन देखो क्या क्या होता है। कार्बन हो गया two to four point five percent, silicon होता है मेरा point five to three percent, देखो, फिर से यहाँ पे क्या है, ये सिलिकॉन सब हम बाहर से ऐड नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम बाहर से ऐड करके सिलिकॉन मिला दे रहे हैं या फिर जो भी एलिमेंट हम मिला रहे हैं, बाहर से नहीं। वो आयरन जब प्रोड्यूस होता है तो उसमें ऑटोमेटिकली ये सब एलिमेंट्स आता है और ये सब एलिमेंट कंट्रोल होता है, ठीक है? क्योंकि हम उसमें जितना भी रॉ मटेरियल्स डाल रहे हैं, उस रॉ मटेरियल में किसी में सिलिकॉन है, किसी में मैग्नीशियम है तो वो सब जो जनरली देखो, यहाँ पे जब हम लोग लाइम स्टोन मिलाते हैं, ठीक है? उसके बाद कोल होता है और मेरा आयरन ओर होता है। हम जनरल नॉलेज के लिए इतना ही बनाया कि ब्लास्ट फर्नेस में हम लाइमस्टोन कोल और आयरन ओर डालते हैं।
आयरन।
लेकिन इसके अलावे जब रियल में मैन्युफैक्चरिंग होता है तो उस वक्त उसमें बहुत सारा और मटेरियल डाला जाता है। एक होता है पैलेट एक सिंटर फिर उसमें उसके बाद लाइम स्टोन के साथ साथ हम लोग डोलोमाइट और इसके साथ साथ और कुछ कुछ और मटेरियल डालते हैं। ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, इसलिए ये सब यहाँ पे डीपली पढ़ाया नहीं जाता। केवल स्टडी के लिए बताया जाता है कि लाइमस्टोन कोल और आयरन ओर डालते हैं और वहाँ प्रोसेसिंग हो जाता है। लेकिन वहाँ पे जब प्रैक्टिकली करते हैं तो बहुत सारा मटेरियल और ऐड करते हैं। तो ये सब मटेरियल जब ऐड होता है तो उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स होता है। केवल किसी में सिलिकॉन होगा, किसी में मैग्नीशियम होगा, फॉस्फोरस होगा, सल्फ़र होगा। तो ये सारा एलिमेंट जो है ऑटोमेटिकली कार्ब आयरन जब बनता है तो उसमें इंट्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है? तो ये सब हमारा इस रेंज में हो गया। तो सिलिकॉन होता है point five to three percent. फिर हमारा मैंगनीज होता है एम एन ये होता है point five to one percent ठीक है? उसके बाद फास्फोरस होता है point one to point nine percent और सल्फ़र होता है point zero seven to point one percent ठीक है? तो हम लोग बाद में देखेंगे कि ये सब जो छोटा छोटा एलोइंग एलिमेंट्स है इसमें कार्बन मेन एलिमेंट क्या हो गया यहाँ पे? एलोइंग एलिमेंट कार्बन हो गया। आयरन तो है ही। आयरन में मेन एलोइंग एलिमेंट यहाँ पे क्या हो गया? कार्बन हो गया two to four point five percent. ये सब जो है सिलिकॉन, मैग्नीज, फास्फोरस, सल्फ़र, ये सब स्मॉल क्वांटिटीज में प्रेजेंट रहता है वहाँ पे। ये कितना बहुत ही स्मॉल क्वांटिटीज है। तो ये सब स्मॉल क्वांटिटीज में प्रेजेंट रहता है। ये सब हमें देखना है कि ये सब का इफ़ेक्ट क्या पड़ता है। ये बाद में हम लोग देखेंगे जब कास्ट आयरन का इफ़ेक्ट में देखेंगे कि कौन से एलिमेंट का इफ़ेक्ट क्या होता है। तो ये इसका बेसिक कंपोजिशन हो गया कास्ट आयरन का, ठीक है। कार्बन कितना होगा, सिलिकॉन, मैंगनीज, फास्फोरस और सल्फ़र। तो कंपोजिशन हो गया हमारा। अब हम लोग देखते हैं प्रॉपर्टीज़ क्या क्या हो सकता है।
तो देखो कास्ट आयरन का जो मेन प्रॉपर्टीज है, जो कि कार्बन बहुत ज़्यादा है, ठीक है? तो इसलिए इसका स्ट्रेंथ अच्छा होगा और स्ट्रेंथ में भी होता है कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ। ये हम समझाते हैं क्यों कॉम्प्रेसिव सिर्फ़ होता है। कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ इसका अच्छा होगा, हाई कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है? और ये ब्रिटल होता है। सेकेंड पॉइंट अगर हम देखें, ये हाईली ब्रिटल होगा और हार्ड होगा, ठीक है? ये सारा प्रॉपर्टी किस वजह से आ रहा है? हाई कार्बन होने की वजह से, ठीक है? High compressive strength, high brittle and highly brittle and hard, ठीक है? और लेकिन इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होता है, ठीक है? देखो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ ज़्यादा होना और टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होने का वजह क्या है? यहाँ पे क्या है? जो भी ब्रिटल मटेरियल होता है उसका नेचर देखा जाता है कि जब ब्रिटल मटेरियल को हम लोग देखते हैं तो ब्रिटल मटेरियल में क्रैक्स ज़्यादा होता है, ठीक है? कोई भी ब्रिटल मटेरियल को तुम देखना, ठीक है, यही चौक है, ये मेरा ब्रिटल मटेरियल है, तो इसमें जब देखोगे तुम ध्यान से तो ये बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं दिखेगा, ये क्रैक्स इसमें अंदर से क्रैक्स बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है? तो ये जो क्रैक्स हो गया, बहुत सारा इसमें क्रैक्स होगा, ठीक है, इस टाइप से अंदर क्रैक्स होता है। तो जब हम इसमें टेंसाइल फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा, ये क्रैक इलोंगेट करेगा, क्रैक मेरा फैलेगा इस साइड, ठीक है, और जैसे जैसे ये फैलना चालू करेगा ये मटेरियल को तोड़ देगा। लेकिन कॉम्प्रेसिव लोड जब लगाएँगे तो क्या होगा, देखो ये क्रैक्स है, और जब कंप्रेसिव लोड हम लोग इसमें लगाएँगे तो वो क्या करेगा, इस जो क्रैक बना हुआ है यहाँ पे, इस क्रैक को वो भर देगा, ठीक है, ये इसे दबा देगा, मतलब इस क्रैक को ये फिल कर देगा पूरा, ठीक है। इधर का मटेरियल को दबा के यहाँ से इस क्रैक को फिल कर देता है, तो यहाँ पे क्या हुआ, इसमें ब्रेक वो इजिली नहीं करेगा। यहाँ पे क्या कर रहा है, इस क्रैक को ये और बड़ा कर दे रहा था। जब टेंसाइल लोड लगा देते तो जो अंदर क्रैक है वो और मेरा बड़ा हो जाता था, लेकिन कॉम्प्रेसिव में वही क्रैक जो है वो बंद हो जाता था, ठीक है। तो इसलिए जनरली जो जितना भी ब्रिटल मटेरियल हम लोग देखेंगे, ब्रिटल मटेरियल का कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है और टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होता है, क्योंकि टेंशन में ये बहुत जल्दी ब्रेक कर जाएगा और कॉम्प्रेशन में ये जल्दी ब्रेक नहीं करेगा। और वही डक्टाइल जो मटेरियल जनरली होता है उसका कॉम्प्रेसिव और टेंसाइल दोनों स्ट्रेंथ अच्छा होता है, क्योंकि उसमें क्रैक्स ज़्यादा नहीं मिलता है, ठीक है। ब्रिटल मटेरियल में क्रैक्स ज़्यादा होता है,
यस।
वो अंदर से रुखरा दिखेगा, रुखरा टूटा हुआ हल्का हल्का रहता है, इस वजह से क्रैक्स, उसी को क्रैक्स बोलते हैं, और उसकी वजह से वो इजिली ब्रेक कर जाता है जब टेंसाइल लोड लगाते हैं, ठीक है। तो कास्ट आयरन एक ब्रिटल मटेरियल है, तो इसलिए इसका कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ अच्छा होगा, ब्रिटल होगा, हार्ड होगा, लेकिन टेंसाइल स्ट्रेंथ यहाँ पे इसका कम होगा।
उसके बाद और देखो क्या क्या प्रॉपर्टी होता है। कास्ट आयरन का एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आता है इसका कास्टिंग एबिलिटी, ठीक है, इसका गुड कास्टिंग एबिलिटी होता है। इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि कास्ट आयरन से अगर कोई प्रोडक्ट हमें तैयार करना है तो उसके लिए हम लोग कास्टिंग प्रोसेस यूज करते हैं। बहुत सारा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस है कि कास्ट आयरन से अगर कोई प्रोडक्ट तैयार करना है तो रोलिंग हो गया, फोर्जिंग हो गया, मेटल फॉर्मिंग हो गया या फिर कास्टिंग हो गया, तो ये सब प्रोसेसेस है प्रोडक्ट तैयार करने का, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस कहलाता है ये सब, ठीक है। तो क्योंकि ये ब्रिटल मटेरियल है इसलिए ब्रिटल मटेरियल में हम लोग फोर्जिंग या रोलिंग ये सब अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है, या फॉर्मिंग टेक्निक ये सब हम लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये सब अप्लाई करने के लिए जब आगे पढ़ोगे ये सब पेपर आएगा, सब पढ़ने का आएगा नेक्स्ट सेमेस्टर में या फिर कुछ सेमेस्टर में आने वाला है, तो वो सब ये सब सारा टेक्निक किस प्रोसेस पे वर्क करता है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन पे,
प्लास्टिक डिफॉर्मेशन
प्लास्टिक डिफॉर्मेशन, ठीक है। और प्लास्टिक डिफॉर्मेशन जो है वो डक्टाइल मटेरियल का अच्छे से होता है। देखो ये जैसे ये डक्टाइल मटेरियल का था तो यहाँ से लेके ये कितना एलोंगेशन हो रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये एलोंगेशन इलास्टिक है जो ये रिकवर कर लेगा, लेकिन ये जो एलोंगेशन है ये सब परमानेंट आ जा रहा है। वही डक्टाइल ब्रिटल मटेरियल में क्या होता है, ये यहाँ पे जाके ब्रेक कर जाता है, तो इसमें यहाँ तो इलास्टिक लिमिट ही हो गया, इसमें कितना इतना, केवल इतना प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ रहा है, मतलब यहाँ पे नेग्लिजिबल डिफॉर्मेशन आता है, लेकिन डक्टाइल मटेरियल में डिफॉर्मेशन बहुत ही ज्यादा होता है। तो हम लोग ये सब प्रोसेस से अगर कोई कंपोनेंट तैयार करना है तो उसके लिए हमें डक्टाइल मटेरियल चाहिए, लेकिन कास्ट आयरन तो ब्रिटल मटेरियल है, तो इससे अगर कोई कंपोनेंट हमें बनाना है, कास्ट आयरन का कोई कंपोनेंट प्रोड्यूस करना है, तो उसके लिए प्रोसेस होता है कास्टिंग प्रोसेस। कास्टिंग प्रोसेस क्या होता है कि एक अगर हमें इस शेप का एक कप बनाना है, ठीक है, तो एक कप के शेप में हम लोग मोल्टन कास्ट आयरन को डाल दिए, ठीक है, कास्ट आयरन को मेल्ट करके इसमें डाल दिए, वो इसका शेप ले लेगा। जिसका क्या होता है, ग्लास में वाटर डाल दो तो ग्लास का शेप ले लेता है ना, या फिर जिस भी चीज में हम लोग वाटर को डालते हैं वो उसका शेप ले लेता है। वैसे यहाँ पे मोल्टन कर दिए तो ये इसका शेप ले लेगा, जिस शेप पे हम डालेंगे उस शेप का वो कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद सॉलिडिफाई हो जाएगा, हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे मेटल को, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है, ये प्रोसेस कहलाता है कास्टिंग प्रोसेस। तो कास्ट आयरन के पास ये एबिलिटी बहुत ही अच्छे से होता है, इसलिए कास्ट आयरन का जो भी कंपोनेंट तैयार किया जाता है वो कास्टिंग प्रोसेस से ही तैयार किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं कास्टिंग एबिलिटी। मीन्स कोई भी मटेरियल का कास्ट करने का एबिलिटी क्या है, वो मीन्स कोई कोई भी शेप और साइज में गेन करने का एबिलिटी को कास्टिंग एबिलिटी बोलते हैं। तो ये कास्ट आयरन का बहुत ही अच्छा होता है कि जिस भी शेप में हम उसे ढालना चाहेंगे वो उस शेप में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है।
यस
तो इसका ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट इसका बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है डैम्पिंग, एक्सेलेंट वाइब्रेशन डैम्पिंग।
ठीक है, ये देखो क्या प्रॉपर्टी होता है। अगर कोई बहुत बड़ा मशीन है, ठीक है, हम लोग देखेंगे आगे जाके लेथ मशीन देखेंगे, मिलिंग मशीन देखेंगे, ड्रिलिंग मशीन देखेंगे, ये सारा नेक्स्ट सेमेस्टर में तुम लोग को आए मिलेगा। तो ये सब बहुत बड़ा बड़ा मशीन होता है जिसके थ्रू मैन्युफैक्चरिंग हम कर सकते हैं कोई प्रोडक्ट का, ठीक है। तो वो सब मशीन क्या होता है, वो किसी फ्लोर पे इंस्टॉल है, कोई ज़मीन पे ही रखा होगा ना मशीन। तो जब वो मशीन चलेगा उस वक्त क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा वो वाइब्रेशन जनरेट करेगा, बहुत ही ज़्यादा वो उसमें वाइब्रेशन आएगा। वो वाइब्रेशन क्या करेगा, वो अगर ग्राउंड में आ जाएगा, ठीक है, मशीन वाइब्रेट कर रहा है, वो मशीन ज़मीन पे रखा हुआ है, तो हमारा ज़मीन जो फ्लोर है वो वाइब्रेट करेगा। अगर ये फ्लोर वाइब्रेट करेगा तो इसके बगल में भी कोई अगर छोटा सा मशीन रखा हुआ है तो ये भी वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा, क्योंकि ये भी ज़मीन पे रखा हुआ है। अब ज़मीन ज़मीन जब वाइब्रेट करेगा तो बगल वाला भी वाइब्रेट करेगा। उसके कारण देखो फिर जो वहाँ पे लेबर वर्क कर रहा है या फिर जो भी वहाँ पे वर्क कर रहा है उसमें भी स्लाइटली वाइब्रेशन आएगा, क्योंकि वो ज़मीन पे खड़ा है। उसके कारण वो जो काम कर रहा है उसमें एक्यूरेसी नहीं आ पाएगा। मैं मान लो कि वो एक कंपोनेंट तैयार कर रहा है, अब जब वो उसका वो जिस टूल से वो बना रहा है उस कंपोनेंट को, अगर वही वाइब्रेट करेगा तो यहाँ पे भी वाइब्रेशन आएगा। तो इस तरह से कंप्लीट सिस्टम मेरा खराब कर देगा वो, ठीक है। तो यहाँ पे कास्ट आयरन के पास क्या प्रॉपर्टी होता है कि कास्ट आयरन का अगर हम कोई चीज़ बना दिए, ठीक है, एक फाउंडेशन मान लेते हैं, ये फाउंडेशन है, ठीक है, इसके ऊपर हम मशीन को सेटअप कर देंगे, ठीक है। तो ये फाउंडेशन जो है कास्ट आयरन का अगर फाउंडेशन तैयार करेंगे तो ये जो मशीन से वाइब्रेशन क्रिएट होगा ये इसको एब्जॉर्ब कर लेगा, ये मटेरियल इसको एब्जॉर्ब कर लेगा। कास्ट आयरन के पास यही प्रॉपर्टी होता है, वो उस वाइब्रेशन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा, वो ज़मीन में जाने नहीं देगा, फ्लोर में जाने नहीं देगा उस वाइब्रेशन को। तो उसके उसी को हम लोग बोलते हैं वाइब्रेशन को डैम्प कर लिया, मीन्स उसे अपने अंदर सोख लिया। वाइब्रेशन डैम्पिंग मीन्स उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया, सोख लिया, वही डैम्पिंग है, ठीक है। तो वाइब्रेशन को डैम्प कर लिया, तो यही एक्सेलेंट प्रॉपर्टी होता है इसका। और इसी वजह से जितना भी बड़ा बड़ा मशीन होता है, देखोगे लेथ मशीन या फिर मिलिंग मशीन, ड्रिलिंग मशीन, सबका जो बेस होता है, फाउंडेशन होता है, वो हमारा कास्ट आयरन का बनाया जाता है, ठीक है। तो मेन जो फाउंडेशन हो गया वो कास्ट आयरन का वहाँ पे बनाया जाता है। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हो गया। अब और कुछ इसका कुछ और प्रॉपर्टी देखो, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल हो जाता है कास्ट आयरन, इस वजह से इसको हम लोग डीपली देख रहे हैं, इसका क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हो सकता है, क्योंकि यहाँ से जो मटेरियल स्टार्ट होगा कास्ट आयरन और स्टील, ये दोनों लगभग 75% मटेरियल जो है इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में 75% यही यूज़ होता है, फेरस अलॉयज, उसमें कास्ट आयरन और स्टील, ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल्स होता है, इसलिए इसके बारे में डीपली स्टडी करना ज़रूरी हो जाता है।
और देखो कास्ट आयरन का क्या प्रॉपर्टी हो सकता है। एक प्रॉपर्टी इसका होता है कि इसका मशीनेबिलिटी बहुत अच्छा होता है। अब देखो मशीनेबिलिटी क्या होता है, ये सब सारा टर्म जो है वो आगे आएगा सेमेस्टर, आगे सेमेस्टर में जब पेपर आएगा, बहुत सारा पेपर आएगा, वहां पे ये सारा सब वेल्डेबिलिटी, वेल्ड करने का एबिलिटी, फोर्जेबिलिटी जो हम पढ़े हैं कि आसानी से फोर्ज किया जा सकता है, मशीनेबिलिटी, ये सब सारा उस टाइम समझ में आएगा अच्छे से जब उस चैप्टर, उस पेपर को पढ़ेंगे। देखो मशीनेबिलिटी क्या होता है कि अगर कोई मटेरियल है, ठीक है, हम अगर इससे कास्टिंग से, कास्ट आयरन से एक मटेरियल तैयार कर लिए इस शेप का, ठीक है, कास्टिंग के थ्रू हम लोग ये मटेरियल तैयार कर लिए। अब ये मटेरियल जब कास्टिंग के थ्रू तैयार किए तो हमें पता चला कि ये साइज हमें चाहिए था 90 mm का, लेकिन ये कास्टिंग का एक डिफेक्ट ये होता है कि उससे जो प्रोडक्ट बनता है वो एग्जैक्ट नहीं बनता है, उसमें स्लाइटली वेरिएशंस होगा। तो वो क्या होता है, इसको ये पॉइंट फाइव एम एम को हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस मटेरियल का मशीनिंग करेंगे। एक मशीनिंग प्रोसेस होता है, उसमें एक टूल होगा, टूल से हम लोग इतना इसमें जितना भी रिक्वायरमेंट है पॉइंट फाइव को हटाना है तो वो उसको हटा देगा पॉइंट फाइव को, ठीक है, वो इसको हटा के पॉइंट फाइव वापस इसको 90 में ले आएगा। तो वो क्या हो गया, हम लोग टूल से इस मटेरियल का क्या कर दिया, मशीनिंग कर दिया। मशीनिंग मतलब हो गया कि इसमें जो एक्सेस मटेरियल है, ये जो पॉइंट फाइव एम एम एक्सेस मटेरियल है, इसको हमें रिमूव करना है, ठीक है। तो उसको हम लोग बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं मशीनिंग प्रोसेस, ठीक है। तो जैसे अब एक अगर पाइप है उसमें होल ड्रिल करना है, ठीक है, ड्रिलिंग मशीन तो देखे ही होंगे, होल ड्रिल करना है, अगर ये हमारा एक कंपोनेंट है, इसमें हमें एक होल बनाना है, तो होल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ड्रिलिंग करते हैं। तो ये भी एक मशीनिंग प्रोसेस है, ठीक है, इसे भी हम लोग एक मशीनिंग प्रोसेस बोलते हैं। तो अब अगर इसमें होल आसानी से बनेगा या दिक्कत होगा होल बनाने में, उसी को हम लोग बोलते हैं उस मटेरियल का मशीनेबिलिटी प्रॉपर्टी, ठीक है। अगर हम आसानी से होल बना पा रहे हैं तो वो अच्छा मशीनेबल मटेरियल है, अगर होल हम अच्छे से नहीं बना पा रहे हैं, उसमें दिक्कत हो रहा है होल बनाने में, तो वो हमारा मशीनेबिलिटी उस मटेरियल का खराब है, मतलब वो ठीक से मशीन नहीं हो पा रहा है। तो कास्ट आयरन का जो होता है मशीनेबिलिटी अच्छा होता है, मतलब हम इसमें इस मटेरियल को आसानी से मशीन कर सकते हैं, किसी भी मशीन में, लेथ मशीन, ड्रिलिंग मशीन या फिर जिसमें भी हम मशीनिंग प्रोसेस कर सकते हैं, उसमें हम लोग आसानी से मशीनिंग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद और एक, एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि कास्ट आयरन का मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, ठीक है, क्योंकि जो प्योर आयरन होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट 1539 होता है, ठीक है। और जैसे जैसे हम लोग आयरन कार्बन डायग्राम में देख रहे थे कि यहाँ से ये लोअर होते जा रहा था और इस साइड लिक्विड था, तो यहाँ यानी ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि अगर प्योर आयरन यहाँ पे मेल्ट कर रहा है तो हमारा कास्ट आयरन यहाँ पे मेल्ट कर जाएगा। तो इसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर होता है वो लगभग 1150 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है, ठीक है। तो इसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है।
ठीक है? यानी देखो कार्बन जितना ज़्यादा कार्बन होगा, ये भी कार्बन से रिलेटेड है। जितना ज़्यादा कार्बन होगा मेल्टिंग पॉइंट उतना कम होगा। आयरन में प्योर आयरन में कार्बन नहीं होता है तो पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पे वो मेल्ट करेगा। और जैसे जैसे हम कार्बन का परसेंटेज बढ़ाते जाएँगे, उसका मेल्टिंग पॉइंट मेरा कम होते जाएगा। फिर एक और कास्ट आयरन का इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रॉपर्टी देखो। इसका जो आयरन कार्बन डायग्राम है वो कुछ ऐसा होता है, ठीक है? तो ये हो गया मेरा यील्ड पॉइंट ये sorry elastic point elastic limit और ये इसका हो गया अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ ठीक है? तो ये दोनों काफ़ी क्लोज होता है। तो कास्ट आयरन का जो यील्ड स्ट्रेंथ अगर मान लेते हैं इलास्टिक स्ट्रेंथ इसका कितना है? अप्रोक्स 100 अगर ले लेते हैं एमपीए ठीक है? तो यूटीएस भी इसका ज़्यादा ज़्यादा 110 एमपीए तक होगा, ठीक है? ये काफ़ी क्लोज होता है। वही अगर डक्टाइल मटेरियल के लिए इसका काफ़ी अंतर हो, हो जाता है इसमें। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि जो इलास्टिक लिमिट होता है कास्ट आयरन का वो क्लोज होता है अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ के, ठीक है? Elastic limit is close to its ultimate tensile strength. Ultimate जो स्ट्रेंथ होगा उसके क्लोज होगा, ठीक है? उसके बाद एक और प्रॉपर्टी होता है कास्ट आयरन का, उसे हम लोग बोलते हैं फ्लूइडिटी। ये प्रॉपर्टी क्या होता है फ्लूइडिटी, ये समझो। कोई चीज़ कितना आसानी से फ्लो कर सकता है उसी को हम लोग बोलते हैं फ्लूइडिटी। अगर हम मेल्ट कर दे, जैसे वाटर क्या है, वाटर को तुम फे, फेंक के देखो, अगर फर्श पे वाटर को फेंको देखना वो आसानी से फ्लो करते हुए आगे निकल जाएगा। लेकिन वही जगह पे ऑयल को फेंको देखना वो वो भी फ्लो करेगा, लेकिन वो कम फ्लो करेगा वाटर के कंपैरिजन में। तो वाटर का फ्लूइडिटी अच्छा होता है। उसी तरह से अगर कोई भी हमारा मेटल है या मटेरियल एलॉयज है, उसको हम मेल्ट कर दें, अगर हम उसको मेल्ट करके लिक्विड बना देंगे, जब हम उसको लिक्विड बना देंगे तो उसका फ्लो करने का एबिलिटी क्या है वो हमारा बताता है ये लिक्विड कितने आसानी से फ्लो करेगा। कास्ट आयरन का है या फिर एल्यूमिनियम का है या फिर जिस भी मटेरियल का होगा वो कितने आसानी से फ्लो करेगा, तो उसे हम लोग बोलते हैं फ्लूइडिटी। तो कास्ट आयरन का फ्लूइडिटी अच्छा होता है। देखो अभी तक तो हम बता रहे थे कि कास्टिंग के थ्रू हम लोग अगर एक कास्टिंग बनाना है तो हम लोग मल्टन मेटल डाल दिए। अगर ये तो सिंपल हम फिगर बना दिए, कास्टिंग जो होगा कॉम्प्लेक्स कास्टिंग बनाना, मान लो कि कुछ इस, इस टाइप का है, ठीक है, इस टाइप का कोई प्रोडक्ट तैयार करना है हमें, ठीक है? तो हम यहाँ पे मोल्टेन मेटल को डालेंगे, लिक्विड जो होगा उसे यहाँ डालेंगे। ये अगर इसके पास फ्लो करने का एबिलिटी नहीं होगा तो ये क्या होगा, यहाँ तक जाते जाते, यहाँ तक जाते जाते यहीं पे ये सॉलिडिफाई कर जाएगा, यहाँ से आगे ये जा ही नहीं पाएगा अगर इसके पास फ्लो करने का एबिलिटी नहीं रह पाएगा तो। तो अगर ये जब तक इसके पास फ्लो करने का एबिलिटी नहीं रहेगा तब तक ये यहाँ पे पूरा फिल नहीं कर सकता है। पता चला ये यहाँ तक जाते जाते मैंने यहीं पे तक फ्लो कर पाया, इससे आगे ये जा ही नहीं पा रहा है। तो अगर उसमें फ्लूइडिटी होगा अच्छा तो वो हमारा कहीं पे भी इंटर कर सकता है, ठीक है। इसलिए क्योंकि हम कास्टिंग, इसलिए इसका रिक्वायरमेंट फ्लूइडिटी का अच्छा होना चाहिए और ये अच्छा होता है कास्ट आयरन का। क्लियर है? कुछ दिक्कत हो रहा है तो बताओ।
क्लियर है सर।
देखो ये सब प्रॉपर्टी एक बार दिमाग में नहीं आने वाला है कि हाँ इतना सर क्या चीज
तो इसका विस्कोसिटी कम होता है ना? इसका विस्कोसिटी तो कम होगा सर।
नहीं, देखो फ्लूइडिटी, हाँ विस्कोसिटी कम होगा। अगर फ्लूइडिटी अच्छा है तो विस्कोसिटी उसका कम होगा। अब विस्कोसिटी तो बहुत कोई कोई समझ में नहीं आएगा विस्कोसिटी क्या होता है, फिर वो सब टर्म को इंट्रोड्यूस ही नहीं करना यहाँ अच्छा रहेगा, ठीक है।
क्या सर श्यानता होता है।
बस यहाँ पे समझना है क्या चीज,
श्यानता हिंदी होता है विस्कोसिटी।
तो विस्कोसिटी से आंता होता है बट उसका मीनिंग समझना जरूरी है ना।
हाँ सर वो मतलब क्या बोलते हैं वो पिघल सर मोम नहीं होता मोम टाइप का पिघला हुआ भाग।
फ्लूइड पढ़ चुके हो तुम लोग, अच्छा इलेवन ट्वेल्व में पढ़े होगे। हाँ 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 ठीक है, तो वो टॉप विस्कोसिटी यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, वो प्रॉपर्टी फिर फ्लूइड का यहाँ पे हमें बस जानना है कि फ्लूइडिटी इसका अच्छा था, मतलब विस्कोसिटी खराब होता है लेकिन फ्लूइडिटी हमें यहाँ, मतलब हमें फ्लूइडिटी से है, यहाँ विस्कोसिटी से मतलब ही नहीं है, ठीक है।
उसी को बोलते हैं सर।
तो इसका फ्लूइडिटी अच्छा होता है, बस ये जानना। तो देखो अभी जितना भी हम प्रॉपर्टीज दिखा रहे हैं ये एक बार में दिमाग में नहीं आने वाला है कि हाँ कास्ट आयरन का ये सब सारा प्रॉपर्टीज होता है, ये याद कैसे रहेगा, ठीक है। धीरे धीरे तुम लोग दो तीन बार उससे अच्छे से रिवाइज करोगे, देखोगे, तब दिमाग में वो धीरे धीरे आने लगेगा या इसका ये ये प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है। तो ये कंपोजिशन हो गया, इसका प्रॉपर्टीज हो गया। अब हम लोग कुछ डिस्कस करते हैं इसका एप्लीकेशन क्या क्या है, कहाँ पे हम लोग इसका यूज कर सकते हैं कास्ट आयरन का। तो देखो कास्ट आयरन का एप्लीकेशन हम लोग फाउंडेशन बनाने में यूज करते हैं, फाउंडेशन ऑफ लार्ज मशीन्स, ठीक है। जो लार्ज मशीन्स होता है, लाइक हम लोग बहुत सा मशीन आगे पढ़ोगे तुम लोग, मैन्युफैक्चरिंग के लिए मशीन यूज किया जाता है, वो सबका जो फाउंडेशन है वो हम लोग कास्ट आयरन का बनाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके पास वाइब्रेशन डैम्पिंग प्रॉपर्टी अच्छा होता है, इसलिए हम लोग बनाते हैं। फिर उसके बाद कुछ कार का पार्ट्स होता है, कार या ऑटोमोबाइल पार्ट्स बोल सकते हैं इसे, ऑटोमोबाइल पार्ट्स, जैसे क्या हो गया, सिलेंडर ब्लॉक। तो लोग का शायद ऑटोमोबाइल है ना पेपर,
फिफ्थ सेमेस्टर का है।
मैकेनिकल में है ना है सर अभी।
नहीं ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, चलो।
सेमेस्टर में है सर ऑटोमोबाइल।
तो सिलेंडर का जो ब्लॉक होता है, जो हमारा आईसी इंजन, जो इंजन जो होता है, इंजन बहुत सारा पार्ट से मिलकर बना हुआ होता है ऑटोमोबाइल का, तो उसमें एक टर्म होता है सिलेंडर ब्लॉक, उसको हम लोग बना सकते हैं। फिर हमारा जो गियर बॉक्स होता है वो हमारा कास्ट आयरन का बना हुआ रहता है। फिर पाइप हम लोग बनाते हैं कास्ट आयरन का, ठीक है। इसका पाइप बनाने का एक टेक्निक होता है, उसके थ्रू हम लोग पाइप बना सकते हैं, जिससे फ्लो करता है हमारा वाटर हो गया या फिर और भी कोई चीज फ्लो करवाना हो तो हम लोग पाइप जनरली कास्ट आयरन का बनाते हैं। और उसके बाद फिर इसमें एक इम्पोर्टेंट, फिर कुछ अगर ब्रिजेस, ब्रिजेस में अगर कुछ मटेरियल यूज करना हो जो स्ट्रक्चर के लिए यूज किया जाता है ब्रिज बनाने में, वहां पे हम लोग कास्ट आयरन का यूज कर सकते हैं। तो ये सब कुछ सिंपल एप्लीकेशन है कास्ट आयरन का। देखो इसका ग्रेट हम लोग और एप्लीकेशन देखेंगे जब इसका टाइप्स देखेंगे, तो जब इसका हम टाइप्स पढ़ेंगे तो हर एक टाइप का कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है वहां पे और अच्छे से देखेंगे। यहाँ पे बेसिकली देखना है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस दिया हुआ है, बाकी हम लोग डीपली इसका जब टाइप्स देखेंगे उस टाइम देखेंगे, ठीक है। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं टाइप्स क्या क्या है कास्ट आयरन का। ठीक है, तो पहला टाइप जो होता है वो होता है ग्रे कास्ट आयरन, ठीक है। दूसरा होता है मेरा व्हाइट कास्ट आयरन, तीसरा होता है मेलेबल कास्ट आयरन, चौथा होता है डक्टाइल कास्ट आयरन। देखो हम लोग क्या करते हैं कि हमें का, जो हमारा कास्ट आयरन है, ठीक है, इसमें हम इसका एप्लीकेशन करने के लिए अलग-अलग प्रोसेसिंग करते हैं और देखते हैं कि कास्ट आयरन का प्रॉपर्टीज में क्या-क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है, ठीक है। कहीं पे रिक्वायरमेंट हमें हो सकता है कि हमें high compressive, high strength, high compressive strength चाहिए, ठीक है? वहाँ पे हमें स्ट्रेंथ भी अच्छा चाहिए, हार्डनेस भी अच्छा चाहिए, ये सब कुछ प्रॉपर्टी चाहिए। लेकिन कहीं कहीं हम एप्लीकेशन करना चाहें कि इसके अंदर थोड़ा सा डक्टिलिटी आ जाए, क्योंकि इसका ब्रिटलनेस काफी ज्यादा होता है, तो हम चाहते हैं कि इसमें थोड़ा सा हम डक्टिलिटी को इंप्रूव कर दें। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक प्रोसेस करते हैं और इसमें हम लोग डक्टिलिटी बढ़ा देते हैं। तो डक्टिलिटी बढ़ाने का दो तरीका होता है, डक्टिलिटी एंड मेलिएबिलिटी बढ़ाने का दो तरीका होता है। ये दोनों हम लोग इस दोनों में डिस्कस करेंगे, मेलिएबल और डक्टाइल कास्ट आयरन, ठीक है। बाकी ग्रे कास्ट आयरन हम लोग देखेंगे, ये हमारा बेसिकली कास्ट आयरन होता है, ये सबसे ज्यादा यूज यही किया जाता है ग्रे कास्ट आयरन। जो हमारा मशीन फाउंडेशंस हो गया या फिर सिलेंडर सब में जो यूज कर रहे हैं हम, सिलेंडर ब्लॉक्स या फिर और भी जितना पार्ट्स हो गया इंजन का, वो सब हमारा ग्रे कास्ट आयरन से ही बनाया जाता है। तो ये बेसिकली हमारा क्या है, जो सिंपल हम कास्ट आयरन अगर बोल रहे हैं तो एक तरह से वो ग्रे कास्ट आयरन है, ठीक है। अगर जब भी हम सिंपली कास्ट आयरन बोल रहे हैं तो वो, वो हमारा ग्रे कास्ट आयरन को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। व्हाइट कास्ट आयरन का हम लोग देखेंगे कि इसका क्या यूज होता है, कैसे हम लोग ये बनाते हैं, और ये मेलेबल कास्ट आयरन और डक्टाइल कास्ट आयरन। तो अब कहीं देखो, ये सब हम इसलिए इतना प्रोसेसिंग करते हैं ताकि हमें कुछ इंप्रूव्ड प्रॉपर्टीज मिल जाए और हम उसका कहीं और एप्लीकेशन कर सकें, ठीक है। मतलब ये सब प्रोसेस क्यों किया जाता है, उसके लिमिटेशंस को, उसका जो डिसएडवांटेज है, उसका जो उस मटेरियल का जो ऐसा प्रॉपर्टी जो हमारा काम का नहीं है उसको हम हटा के कुछ और कर सके, ठीक है। तो देखो ग्रे कास्ट आयरन क्या होता है, हम एक कास्ट मोल्टेन, जो हमारा कास्ट आयरन हुआ, मोल्टेन कास्ट आयरन, जब हम लोग मोल्टेन कास्ट आयरन को स्लोली सॉलिडिफाई करते हैं, ठीक है, स्लोली अगर हम धीरे धीरे इसको सॉलिडिफाई कर रहे हैं, मींस धीरे धीरे इसको हम लोग कूल कर रहे हैं, ठीक है। मोल्टेन कास्ट आयरन है, जब कास्ट आयरन हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, जब फर्नेस कुपोला फर्नेस में, जब कुपोला फर्नेस में कास्ट आयरन प्रोड्यूस हो रहा है, उस टाइम क्या होगा, जो मोल्टेन कास्ट आयरन बनेगा, पिघला हुआ जो कास्ट आयरन है, लिक्विड कास्ट आयरन, उसको हम लोग क्या करेंगे, स्लोली कूल करेंगे। तो जब स्लोली कूल करते हैं और ऊपर से क्या करेंगे हम लोग, उसमें परसेंटेज ऑफ कार्बन को हम लोग हाई रखेंगे, ठीक है, हाई परसेंटेज ऑफ कार्बन। तो उससे क्या होगा, जब परसेंटेज ऑफ कार्बन ज्यादा होगा तो वो क्या होगा, कार्बन, और धीरे धीरे जब हम कूल कर रहे हैं तो क्या होगा, ये कार्बन जो है वो हमारा फ्री फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम बताए थे कि ये जो कोई भी आयरन के अंदर कार्बन को डिसॉल्व करने का कैपेसिटी फिक्स होता है, अगर हम बहुत ही ज्यादा इसमें कार्बन ऐड कर देंगे, इसमें लगभग मान लो 6.67% तक हम कार्बन ऐड कर देंगे, तो क्या होगा, ये जो एक्सेस कार्बन है वो फ्री फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। और वो फ्री फॉर्म को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट।
तो इसमें क्या होगा, हमारा ये कार्बन जो है फ्री फॉर्म में जो बन गया, ये हमारा इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है इन फॉर्म ऑफ़ फ्लैक्स, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स, ठीक है। इस तरह से इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड नज़र आएगा। अगर हम ग्रे कास्ट आयरन को ब्रेक करेंगे तो उसमें इस टाइप से कार्बन का डिस्ट्रीब्यूशन नज़र आएगा, ठीक है। और इस, इसी, ये जो ग्रेफाइट फ्लैक्स जो फॉर्म हो रहा है, ये हमारा जब हम इसको ब्रेक करेंगे तो ग्रे कलर का नज़र आता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया है ग्रे कास्ट आयरन, ठीक है। तो ग्रे कास्ट आयरन बनाने का तरीका क्या है, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, फर्नेस में जो हमारा मोल्टन कास्ट आयरन होगा उसको हम लोग धीरे धीरे कूल करेंगे। जब धीरे धीरे कूल करेंगे और परसेंटेज ऑफ़ कार्बन ज़्यादा होगा तो वो क्या करेगा, वो इसको फ्री फॉर्म में बना देगा, ठीक है, फ्री फॉर्म में कर देगा। और फ्री फॉर्म को कार्बन अगर फ्री फॉर्म में आ गया, उसी कार्बन को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट, ठीक है। वो केवल एक फ्री फॉर्म में, मतलब कि वो सेपरेट हो जाएगा, वो आयरन के साथ मिलेगा नहीं। आयरन के साथ अगर मिल जाएगा तो वो फिर अलग बनाएगा, लेकिन आयरन के साथ कुछ आयरन के साथ मिलेगा भी और कुछ जो है वो फ्री फॉर्म में रह जाएगा सरफेस के ऊपर, उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स, ठीक है। ये फ्लैक फॉर्म में रहता है, कुछ इस शेप का दिखता है, इसको हम लोग फ्लैक्स बोलते हैं, ठीक है। अंदर अगर हम इसको ब्रेक करेंगे, इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे तो वो इस टाइप से कुछ कार्बन डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है और इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स, ठीक है। तो ग्रेफाइट बनने के लिए ज़रूरी है कि कार्बन का परसेंटेज ज़्यादा हो ताकि हमारा कार्बन फ्री फॉर्म में आ जाए, मतलब वो आयरन के साथ कंबाइंड ना करे, ठीक है। आयरन के साथ कंबाइंड यहाँ पर नहीं करेगा, वो कार्बन क्या है, फ्री फॉर्म में रह जाएगा, उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स। और इस फॉर्म में जब रहेगा तो ये जो ग्रेफाइट फ्लैक्स होता है, जब हम कास्ट आयरन को ब्रेक करेंगे, फ्रैक्चर करेंगे, तोड़ेंगे, तो वो हमारा ग्रे कलर का नज़र आता है, ठीक है, इसलिए इसका नाम पड़ गया ग्रे कास्ट आयरन। तो यही हमारा होता है ग्रे कास्ट आयरन, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट हम लोग ग्रे कास्ट आयरन में क्या देखेंगे, सबसे पहले हम लोग कंपोजिशन देखते हैं, ठीक है। इसका बनाने का तरीका क्या हो गया, इसका एकदम बनाने का तरीका देखेंगे तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कूलिंग स्लोली, ठीक है। हम लोग जो मोल्टन हमारा जो कास्ट आयरन होगा उसको हम लोग स्लोली कूल करेंगे। तो स्लोली कूल करेंगे मीन्स वो धीरे धीरे कूल होगा और हमारा यहाँ पे वो फिर क्या करेगा, वो ग्रेफाइट बना लेगा वहाँ पे, ठीक है। क्योंकि अगर हम धीरे धीरे कूल कर रहे हैं तो कार्बन को आराम टाइम, उसको सफिशिएंट टाइम मिल रहा है। जितना टाइम, जितना कार्बन था वो आयरन के साथ चला जाएगा और जो एक्सेस हमारा कार्बन होगा वो यहाँ पे फ्री फॉर्म में ग्रेफाइट के रूप में प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। और वही वहाँ पे फिर उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन क्या होता है, ग्रे कास्ट आयरन में मेरा जो कार्बन होगा, carbon is present In form of, in free form बोल सकते हैं, ठीक है, फ्री फॉर्म, और उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स, फ्लैक्स, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन फ्री फॉर्म में आता है। फ्री फॉर्म कहने का मतलब समझो कि कार्बन यहाँ पे आयरन के साथ कंबाइंड, अब देखो जैसे हम क्या बोल रहे हैं, ये हमारा मटेरियल है, आयरन है, हम इसमें कार्बन को मिला रहे हैं, तो कार्बन को जब मिलाएँगे तो इसमें कार्बन का हम परसेंटेज ज्यादा रखेंगे, अप्रोक्स मान लो 6.67 हम परसेंट कार्बन डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या करेगा कार्बन, कुछ कार्बन इसके साथ कंबाइन हो जाएगा, ठीक है, कुछ कार्बन इसके साथ कंबाइन होके वो कास्ट आयरन बना लेगा, और जो बाकी रिमेनिंग कार्बन है वो इसमें डिसॉल्व नहीं होगा, वो फ्री फॉर्म में एज ए कार्बन ही रह जाएगा इसमें। और ये कार्बन जो होता है फ्री फॉर्म में जो कार्बन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट, ठीक है, और वो हमारा फ्लैक्स के फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है, इसलिए हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लैक्स। अब इस कार्बन को, इस कास्ट आयरन को हम ब्रेक करेंगे, तोड़ देंगे, तो ये ग्रे कलर का दिखता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया ग्रे कास्ट आयरन, ठीक है।
ग्रे कास्ट आयरन में कार्बन परसेंटेज कितना होता है?
ये हम सारा बता दें अभी। कंपो देखो इसका प्रोसेसिंग समझ में आ गया कैसे ये बनता है। हम लोग स्लोली कूल करेंगे, स्लोली कूल करेंगे और हाई परसेंटेज ऑफ कार्बन जब रहेगा तो हमारा जो कार्बन है वो फ्री फॉर्म में आ जाएगा, उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेफाइट फ्लेक्स। और इस ग्रेफाइट फ्लेक्स को जब हम ब्रेक करते हैं तो ये ग्रे कलर का नजर आता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया ग्रे कास्ट आयरन। अब हम कंपोजिशन की बात करते हैं। ग्रे कास्ट आयरन का कार्बन जो होता है इसमें हमारा थ्री टू फोर परसेंट होता है, ठीक है। ये हमारा carbon three to four percent होगा, ठीक है। कार्बन जो हमारा कंपोजिशन होगा कार्बन का वो थ्री टू फोर परसेंट होता है। और फिर इसमें सिलिकॉन हमारा होता है वन टू थ्री परसेंट, ठीक है, one two three percent silicon होगा। अब देखो, ठीक है, यहाँ पे ये जो ग्रेफाइट फॉर्म कैसे होता है इसको थोड़ा और समझो। अगर हम डीपली समझना चाहें तो ऐसे होता है, ये सिलिकॉन हेल्प करता है ग्रेफाइट को फॉर्म करने में, ठीक है। सिलिकॉन जितना सिलिकॉन हम डाल रहे हैं अगर कास्ट आयरन में, अगर सिलिकॉन है कास्ट आयरन में तो ग्रेफाइट फॉर्म करने में यही हेल्प करता है। ये क्या करता है, जो हमारा कार्बन होगा इसके अंदर उसके साथ सिलिकॉन रिएक्ट करके सिलिकॉन कार्बाइड बना लेता है, ठीक है। और ये सिलिकॉन कार्बाइड हमारे सरफेस पे आ जाएगा और यही यहाँ पे फ्री फॉर्म में कार्बन को ले आया, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि सिलिकॉन यहाँ पे हेल्प करता है ग्रेफाइट फॉर्म करने में, ठीक है। सिलिकॉन क्या करता है, ग्रेफाइट फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सिलिकॉन कार्बन के साथ रिएक्ट करेगा, सिलिकॉन कार्बाइड बना लेगा, ये कार्बाइड जो होता है वो सरफेस पे आ जाता है और उस तरह से ये जो है ये हमारा कार्बन को फ्री करके सरफेस पे ले आया और इस तरह से वो ग्रेफाइट फॉर्म कर दिया, ठीक है।
क्लियर है?
Yes sir.
देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है स्लो कूलिंग और फास्ट कूलिंग। जब हम लोग स्लो कूलिंग करेंगे तभी ग्रेफाइट बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। अगर हम फास्ट कूलिंग करेंगे तो ग्रेफाइट नहीं बनेगा वहाँ पे। यहाँ पे स्लो जब हम कूलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे कार्बन को टाइम मिल रहा है, सफिशियंट टाइम है उसके पास कि वो इस पूरे मटेरियल के अंदर as a free carbon distribute हो सके, ठीक है, फ्री कार्बन एज ए सिर्फ कार्बन डिस्ट्रीब्यूट हो सके, ठीक है, उसी को हम लोग ग्रेफाइट बोलते हैं।
कूलिंग कैसे हो?
क्या चीज?
स्लो स्लो कूलिंग और फास्ट कूलिंग कैसे होता है?
देखो अगर मेरे पास मोल्टन कास्ट, ये देखो, ये मान लो मेरे पास एक पोट है, इसके अंदर मेरा मोल्टन कास्ट आयरन है, ठीक है, इसको जस्ट ऐसे ही छोड़ दो एयर में, जैसे समझ लो एक चाय का कप है, चाय का, इस कप में चाय है, इसको तुम सिंपल एयर में छोड़ दो तो क्या होगा, एयर से जब इसका कूलिंग होगा धीरे धीरे होगा। इसी कप को क्या करो, आप वाटर में डाल दो, वाटर में डाल देंगे तो उसका कूलिंग कैसा होगा, बहुत तेजी से होगा नहीं होगा? समझ में आ रहा है? अगर एक, ठीक है, यही हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, यहाँ भी हम लोग वही करते हैं। स्लो कूलिंग करने का मतलब हम लोग क्या किए, हमारा कास्ट आयरन हम बना लिए, उसको सीधा जहाँ पे है वहीं पे छोड़ दिए, वो एयर के साथ कूलिंग हो रहा है वहाँ पे, ठीक है। एक होता है जैसे देखो टोटल तीन तरह का कूलिंग होता है, ये जब हीट ट्रीटमेंट हम लोग पढ़ेंगे तो ये समझ में आएगा। एक होता है फर्नेस कूलिंग, एक होता है एयर कूलिंग, और एक होता है मेरा बहुत सारा मीडियम होता है, एक हम लोग सिंपल बोलते हैं वाटर कूलिंग, ठीक है। फर्नेस कूलिंग क्या होता है कि जिस फर्नेस में हम कास्ट आयरन को बनाए उसी फर्नेस को बंद कर दो, उस फर्नेस को ऑफ कर दो, वहीं पे उस मटेरियल को छोड़ दो, वो धीरे धीरे वहाँ पे ठंडा हो जाएगा। जैसे ईंट का भट्टी बनता है, ईंट का भट्टी ऐसे ही बनता है ना कि भट्टी में हम लोग ईंट बना लिए, ठीक है, उसको वहीं पे छोड़ दिए, वो धीरे धीरे जो आग लगा हुआ था हम उसको बुझा दिए, वहीं पे वो धीरे धीरे कूल होने लगा, उसे हम लोग बोलते हैं फर्नेस कूलिंग। सेकेंड होता है कि हम फर्नेस में बना लिए और उसको वहाँ से बाहर निकाल के सिंपल इन्वायरमेंट में रख दिए, वहाँ पे जो कूलिंग होगा उसको हम लोग बोलते हैं एयर कूलिंग। और अगर हम उस जो, जो भी मेटल है उसको हम लोग क्या किए, उसको किसी वाटर में डिप कर दिए, ठीक है, वाटर में अगर डिप कर दिए तो वो हो जाएगा वाटर कूलिंग। तो वाटर का कूलिंग बहुत तेजी से होगा, एयर का कूलिंग मीडियम होगा, और ये जो फर्नेस कूलिंग है ये सबसे स्लो कूलिंग होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कूलिंग रेट को चेंज करते हैं। तो यहाँ पे हम स्लो कूलिंग बोल रहे हैं, मीन्स हम लोग क्या किए कि हमारा जो कास्ट आयरन है उसको हम या फिर फर्नेस में ही छोड़ दिए या फिर एयर में छोड़ दिए, ठीक है, तो उससे हमारा स्लो कूलिंग हो जाएगा। क्लियर है?
ठीक है, तो मेन ये दो कंपोनेंट होता है, थ्री टू फोर परसेंट हमारा कार्बन होगा और सिलिकॉन मेरा वन टू थ्री परसेंट होगा। ठीक है, उसके बाद भी जैसे हम हर बार बता रहे हैं कि कुछ कुछ और एलिमेंट्स उसमें रह जाएगा, मैग्नीज, फास्फोरस, सल्फर, ये सब बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में होता है, ये सब हम लोग नहीं देखते हैं। मेन यहाँ देखते हैं कार्बन और सिलिकॉन कितना है। सिलिकॉन इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इसका काम यहाँ पे क्या होगा, वो ग्रेफाइट को फॉर्म करने में हेल्प करेगा। तो ये कंपोजिशन हो गया। अब ग्रे कास्ट आयरन का प्रॉपर्टीज क्या होता है? ग्रे कास्ट आयरन का जो प्रॉपर्टीज है वो जनरली मेरा कास्ट आयरन का ही प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है, क्योंकि हमारा अगर हम सिंपली बोल रहे हैं कास्ट आयरन मीन समझ जाओ वो हमारा ग्रे कास्ट आयरन, ठीक है, क्योंकि ये वाइडली यूज्ड होता है, हमारा सबसे ज्यादा यूज इसी का होता है। तो कास्ट आयरन का जो जो प्रॉपर्टी होगा वही ग्रे कास्ट आयरन का होगा। High compressive strength, high compressive strength, ये थोड़ा हार्ड होगा, ब्रिटल होगा, लो टेंसाइल स्ट्रेंथ होगा, ठीक है, मशीनेबिलिटी अच्छा होगा, ठीक है, लो टेंसाइल स्ट्रेंथ हो गया, वाइब्रेशन डैम्पिंग होगा इसका। तो सिंपली जो कास्ट आयरन होता है वही मेरा ये होता है, क्योंकि परसेंटेज देखो अप्रॉक्स थ्री टू फोर है, और इसमें हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, सिंपल स्लो कूलिंग करके कोई अलग हम इसमें कुछ अलग करने का कोशिश नहीं की है, इसलिए ये सिंपली कास्ट आयरन को ही हम लोग ग्रे कास्ट आयरन बोलते हैं। सिंपल आराम से जैसे स्लो कूलिंग होता है वो हम लोग कर रहे हैं, कुछ एक्सटर्नल फैक्टर नहीं डाल रहे हैं कि हम इसको तेज कूलिंग कर दिए या फिर और कुछ अलग चीज मिला के इसको हम कुछ अलग बना दिए हैं, ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं। सिंपल हम लोग प्रोसेस यूज कर रहे हैं, तो उससे जो बनता है उसको या फिर कास्ट आयरन या ग्रे कास्ट आयरन बोलते हैं, ठीक है। फिर इसमें एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आता है लुब्रिकेटिंग प्रॉपर्टीज, क्योंकि ये जो ग्रेफाइट होता है ये हमारा लुब्रिकेंट होता है, ये सेल्फ लुब्रिकेंट का काम करता है ग्रेफाइट, ठीक है। ग्रेफाइट जिस तरह हमारा सॉल्ट लिक्विड में अगर देखोगे तो ग्रीस हमारा लुब्रिकेंट होता है, ठीक है, ये हमारा लुब्रिकेटिंग ऑयल होता है। तो उसी तरह से सॉलिड में ग्रेफाइट जो होता है वो लुब्रिकेटिंग होता है। अगर दो सरफेस के बीच फ्रिक्शन हो रहा है तो वहां पे फ्रिक्शन को अगर कम करना है तो हम ग्रेफाइट अगर यूज कर सकते हैं एज ए मटेरियल तो उसका लुब्रिकेटिंग प्रॉपर्टी अच्छा होगा, वो फ्रिक्शन लॉस को कम कर देगा। तो इसका ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हो जाता है लुब्रिकेटिंग प्रॉपर्टी। फिर वियर रेसिस्टेंस अच्छा होता है। वियर रेसिस्टेंस क्या होता है, दो सरफेस आपस में फ्रिक्शन आपस में अगर मूव कर रहा है तो उसके बीच क्या होगा? एक सरफेस दूसरे को वियर कर दे जाएगा, घिसते जाएगा एक सरफेस, ठीक है, दोनों सरफेस। तो वो वहाँ पे जब घिसेगा वो, तो उसके बीच वियर होने का चांसेस ज़्यादा रहेगा। वियर मीन्स घिसना, ठीक है। अगर ये मेरा सरफेस है, जिस तरह अगर समझ लो यही दो हाथ है, ये दोनों आपस में घिसना, इस तरह हम मूव करेगा तो ये दोनों हमारा घिसना चालू करेगा। तो एक टाइम क्या होगा, ये भी पूरा पतला हो जाएगा, ये भी पूरा पतला हो जाएगा। लेकिन अगर वियर रेसिस्टेंस प्रॉपर्टी है तो क्या होगा, ये दोनों आपस में घिसेगा, लेकिन इसमें किसी भी तरह का मटेरियल रिमूवल नहीं होगा, उसको हम लोग बोलते हैं वियर रेसिस्टेंस। ठीक है, क्लियर है ये सब? किसी को कुछ दिक्कत हो रहा है तो पूछो, अगर कोई पॉइंट नहीं समझ में आ रहा तो पूछो।
ठीक है सर आगे।
ठीक है, अब इसका एप्लीकेशन कुछ देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन उसका वही होगा हमारा मशीन फाउंडेशन, जो बेसिकली कास्ट आयरन होता है वो मेरा ग्रे कास्ट आयरन ही होता है, इसलिए यहाँ पे उसी का एप्लीकेशन जो यहाँ पे एप्लीकेशन होगा वही वहाँ पे होगा। मशीन फाउंडेशन हो गया, सिलेंडर ब्लॉक्स हो गया, सिलेंडर हेड हो गया, ठीक है। तो ये सब सारा एप्लीकेशन कास्ट आयरन का था, वो हमारा ग्रे कास्ट आयरन ही हो रहा है। फिर पाइप्स हो गया, सिलेंडर में हम लोग लाइनर्स यूज़ करते हो, तो वो सब सारा एप्लीकेशन हो गया ग्रे कास्ट आयरन का।
यस सर
मैथ का क्लास होगा क्या?
नहीं होगा।
ठीक है, तो ये हो गया मेरा ग्रे कास्ट आयरन। तो इसमें हमारा कार्बन किस फॉर्म में होता है? देखो सबसे बड़ा यहाँ पे क्वेश्चन है, कार्बन किस फॉर्म में होगा? ग्रेफाइट फ्लैक्स के फॉर्म में। ठीक है, पहला पॉइंट ये हो गया। ये कैसे अचीव होता है? कूलिंग हम स्लोली जब करेंगे तब अचीव होगा। कार्बन का परसेंटेज इंपॉर्टेंट है, थ्री टू फोर परसेंट होता है, ये इंपॉर्टेंट है। ये सब एग्ज़ाम में तो लिखना पड़ेगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ़ व्यू से केवल ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद अप्लीके इसका कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हो गया, vibration damping, lubricating, high compressive strength, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है। फिर एप्लीकेशन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है मशीन फाउंडेशन। ठीक है, ये हम लोग ग्रे कास्ट आयरन का बनाते हैं।
अब देखो नेक्स्ट आता है मेरा व्हाइट कास्ट आयरन। इसे बनाने का सबसे पहला प्रोसेस ये है कि हम लोग रैपिडली कूल करेंगे। देखो जब रैपिडली कूलिंग करेंगे तो यहाँ पे कार्बन को टाइम ही नहीं मिलेगा कि वो फ्री फॉर्म में आ सके, ग्रेफाइट बना सके। ग्रेफाइट बनाने के लिए कार्बन को फ्री फॉर्म में आना पड़ेगा और उसके लिए जरूरी है कि हमारा कूलिंग स्लोली होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम चूँकि रैपिडली कूलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा कार्बन हो क्या करेगा, वो आयरन के साथ कंबाइन हो जाएगा, इसलिए उसको हम लोग बोलते हैं कंबाइंड फॉर्म। यहाँ पे जो कार्बन है, carbon is present in combined form as cementite. तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम कार्बन को टाइम ही नहीं दे रहे हैं कि वो फ्री फॉर्म में आ सके, ग्रेफाइट बना सके। तो इसके वहाँ पे क्या करेगा, आयरन कार्बन के साथ सीधे मिले, मिल जाएगा और कंबाइन हो जाएगा और बना लेगा वो सीमेंटाइट, ठीक है, एफ एच थ्री सी।
सीमेंटाइट।
तो यही यहाँ पे, इसलिए व्हाइट कास्ट आयरन में क्या होता है, कार्बन मेरा कंबाइंड फॉर्म में होता है और उस कंबाइंड फॉर्म को क्या बोलते हैं हम लोग, सीमेंटाइट के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जब उसको टाइम ही नहीं दे रहे तो वो फ्री कार्बन फ्री फॉर्म में आ ही नहीं पाएगा, ग्रेफाइट बना ही नहीं पाएगा। तो यहाँ पे व्हाइट कास्ट आयरन इस तरह से बनाता है, बनता है रैपिडली कूलिंग करके। अब देखो जब हम लोग व्हाइट कास्ट आयरन को ब्रेक करेंगे, उसको फ्रैक्चर करेंगे उसको, तो उसका कलर कैसा दिखेगा, व्हाइट दिखेगा, इसलिए हमारा इस नाम पड़ गया व्हाइट कास्ट आयरन। जो ग्रेफाइट फ्लेक्स है, जब उसको हम लोग फ्रैक्चर करेंगे तो वो ग्रे कलर का नजर आता है, इसलिए उसका नाम पड़ गया ग्रे कास्ट आयरन। और यहाँ पे हमारा व्हाइट कास्ट आयरन में क्या होता है, जब व्हाइट कास्ट आयरन को हम लोग ब्रेक करेंगे तो वो हमारा कंबाइंड फॉर्म में होगा और वो किस कलर का नजर आएगा, व्हाइट कलर का, इसलिए हम लोग उसे बोलते हैं व्हाइट कास्ट आयरन। नाम इसलिए व्हाइट कास्ट आयरन पड़ा है। अब कंपोजिशन देखते हैं, कंपोजिशन क्या होता है व्हाइट कास्ट आयरन। तो इसमें कार्बन का जो परसेंटेज होगा वो 2.5 टू 3% होगा, ठीक है। कार्बन हमारा 2.5 टू 3% होगा और सिलिकॉन जो है वो हमारा 0.5 टू 1.5% होगा, ठीक है। और उसके अलावा फिर मैग्नीज सब हल्का बहुत कम अमाउंट में मैग्नीज, सल्फर, फास्फोरस ये सब आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन 2.5 टू 3%, सिलिकॉन 0.5 टू 1.5। देखो सिलिकॉन का अमाउंट हम कम कर दिए क्योंकि हमारा ग्रे कास्ट आयरन में सिलिकॉन था 1 टू 3% और सिलिकॉन मेरा हेल्प करता है ग्रेफाइट फॉर्मेशन में।
यस सर.
यहाँ पे सिलिकॉन भी कम है और हम लोग कूल भी रैपिडली कर रहे हैं, तो दोनों चीज हम कर रहे हैं, इस वजह से यहाँ पे ग्रेफाइट नहीं बनेगा। यहाँ पे आयरन कार्बन के साथ कंबाइन कर जाएगा, ठीक है।
इसका कुछ प्रॉपर्टी देख लेते हैं। व्हाइट कास्ट आयरन का देखो मेन प्रॉपर्टी क्या होता है। देखो सीमेंटाइट आ गया, ठीक है, कंबाइंड फॉर्म में वो सीमेंटाइट बना लिया, और सीमेंटाइट बहुत ही ज्यादा हार्ड होता है। अगर किसी कास्ट आयरन में सीमेंटाइट का फ्रैक्शन अगर मौजूद है उसमें, तो वो बहुत ही ज्यादा हार्ड और ब्रिटल होगा। तो यहाँ पे सबसे पहला इसका होगा वेरी हार्ड एंड ब्रिटल, ठीक है, बहुत ही ज्यादा ये हार्ड होगा और ब्रिटल होगा। उसके बाद इसका वियर रेसिस्टेंट बहुत ज्यादा होगा, ये बहुत ही ज्यादा वियर रेसिस्टेंट। अब कोई चीज बहुत ज्यादा हार्ड है तो वो जल्दी से घिसेगा भी नहीं, तो इसलिए वो वियर रेसिस्टेंट उसका बहुत ज्यादा होगा। और तीसरा इसका है, इस, ये इसे हम मशीन नहीं कर सकते हैं, डिफिकल्ट टू मशीन। यहाँ मशीन करने का इस टर्म को समझना, समझो यहाँ पे ये मशीनिंग बता रहा है कि अगर व्हाइट कास्ट आयरन में हम इसका अगर कोई टूल के थ्रू इसका मशीनिंग करना चाहते हैं तो ये मशीनिंग नहीं हो पाएगा यहाँ पे। जिस तरह grey cast iron easily machine हो सकता है वैसे, लेकिन ये हमारा इजिली मशीन नहीं होगा। ये हमारा बहुत ही हार्ड और ब्रिटल है, इसलिए हम इसे मशीन अगर करना चाहते हैं किसी टूल से, इसका अगर साइज को हम थोड़ा छोटा करना चाहते हैं या फिर इसका हम सरफेस को अच्छा बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमको मटेरियल इससे हटाना पड़ेगा। उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मशीनिंग प्रोसेस। तो लेकिन इस मटेरियल का हम मशीनिंग नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा हार्ड और ब्रिटल होता है। ये टूल को ही ब्रेक कर देगा, ठीक है, लेकिन ये खुद मशीन नहीं होगा। ये टूल को भले तोड़ देगा लेकिन इसमें मशीनिंग हम लोग नहीं कर पाएंगे।
ओके।
ठीक है, तो इसका कुछ एप्लीकेशन देखो क्या है। ये बहुत ही हार्ड है और ब्रिटल है, वियर रेसिस्टेंट है। ये दो प्रॉपर्टी की वजह से इसका एप्लीकेशन देखो कहाँ पे होता है। देखो स्लरी पंप हम लोग एक बोलते हैं, स्लरी पंप एक पंप होता है जो वाटर को लिफ्ट करता है, ठीक है। वाटर को लिफ्ट करने के लिए हम लोग पंप को यूज करते हैं, वो होता है, वो अगर पंप मेरा स्लरी को लिफ्ट कर रहा है, अब स्लरी देखो क्या होता है, स्लरी क्या होता है, ये हमारा वाटर और प्लस कुछ पार्टिकल्स मिला हुआ रहता है, ठीक है, उसको हम लोग स्लरी बोलते हैं। ये कंसेप्ट क्या है, एक मशीनिंग प्रोसेस होता है, एब्रेसिव मशीनिंग प्रोसेस, ठीक है। एब्रेसिव मशीनिंग प्रोसेस में क्या होता है, एक हमारा एब्रेसिव होता है जो इस तरह टुकड़ा टुकड़ा का होता है, इस शेप का होगा, और ये हमारा वाटर के साथ मिक्स कर देंगे हम इसे। जब वाटर के साथ मिक्स कर देंगे फिर इसको हम लोग मेटल में डाल देते हैं ताकि यहाँ मशीनिंग हम कर सकें इसका, ठीक है। तो यहाँ पे इसको लिफ्ट करने के लिए हम लोग जो पंप को यूज करते हैं उसी को बोलते हैं हम लोग स्लरी पंप। तो यहाँ पे अब देखो ये जो पार्टिकल है ये अगर किसी सेक्शन से होके पास करेगा तो वो उसको क्या करेगा, बहुत ही ज्यादा रब करेगा।
ठीक है?
यस
अगर हाथ में बालू को रगड़ो, ठीक है? समझ लो ये बालू ही है, ठीक है? और कुछ मत समझो, बालू और वाटर को मिला दो, ठीक है? तो वो जो बना देगा उसी को हम लोग बोलेंगे स्लरी। और वो स्लरी को अगर हमको लिफ्ट करना है, किसी चीज़ में फ्लो करवाना है, तो उसके अंदर वियर रेसिस्टेंस होना ज़रूरी है। नहीं तो वो बालू जो का जो पार्टिकल्स है उसमें, वो क्या करेगा, उस पूरे मेटल को रब कर देगा, घिस देगा पूरी तरह से। तो उसके लिए क्या ज़रूरी है कि उस मटेरियल में वियर रेसिस्टेंट बहुत ही ज़्यादा होना चाहिए, जो कि हमारा व्हाइट कास्ट आयरन में होता है। इसलिए हम लोग स्लरी पंप जो है व्हाइट कास्ट आयरन का बनाते हैं, ठीक है?
यस
देखो बहुत सारा टर्मिनोलॉजी यहाँ पे ऐसा आएगा जो अभी क्लियर नहीं होगा, क्योंकि ये सब जो टर्मिनोलॉजी है, मशीनिंग, वेल्डिंग, वेल्डेबिलिटी, कास्टेबिलिटी, मशीनेबिलिटी, ये सब टर्मिनोलॉजी तब ज़्यादा क्लियर होगा जब तुम लोग इसके बारे में पढ़ोगे। तो लेकिन अभी यहाँ पे ज़रूरत है उसका, इसलिए हमें उसे बताना पड़ रहा है, थोड़ा थोड़ा करके जितना हो पा रहा है वो बता दे रहे हैं, लेकिन उसको डीपली तब समझ पाओगे जब उस पेपर को तुम लोग अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है? तो यहाँ पे हम लोग स्लरी पंप क्या होता है, बालू और वाटर को मिक्स कर दो, वो जो बनता है उसको हम लोग स्लरी बोलते हैं, ठीक है? अब अगर उससे किसी पाइप से होके फ्लो करवाना है, वाटर को तो लिफ्ट हम इजिली कर सकते हैं, लेकिन उसको अगर लिफ्ट करवाना है तो अंदर जो पाइप होगा वो पूरी तरह से घिस जाएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि उस पाइप में मेरा वियर रेसिस्टेंट प्रॉपर्टी होना चाहिए, यानी वो पाइप मेरा घिसना नहीं चाहिए। और ये प्रॉपर्टी किसके पास है? व्हाइट कास्ट आयरन के पास। इसलिए हम लोग व्हाइट कास्ट आयरन का स्लरी पंप बना सकते हैं।
सर जो कल के अंदर जो डाला जाता है वो स्लरी पंप रहता है।
कहाँ पे?
जो जो हमारा हैंड पंप होता है उसके अंदर जो पंप डाला जाता है ना सर।
हैंड पंप सर।
हाँ।
हैंड पंप
चापाकल चापाकल।
हाँ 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 समझ में आ रहा है।
हाँ सर वो जो मेरा मतलब
जब हम लोग ड्रिल करते हैं, हैंड पंप के लिए ड्रिलिंग करते हैं,
यस सर। तो मेरा स्लरी पंप होता है।
हाँ तो वहाँ पे नहीं तो उस वो हमारा स्लरी पंप, देखो स्लरी पंप ये जनरली हमारा ये टर्मिनोलॉजी है, ये हम तुमको समझाने के बोल रहे हैं कि बालू को मिला दिए वाटर के साथ, उसको हम लोग स्लरी बोलते हैं। बट इंजीनियरिंग टर्मिनोलॉजी अलग हो जाता है उसका। यहाँ पे हम समझाने के लिए बोल रहे हैं स्लरी पंप। वहाँ पे क्या होगा, अगर जो हैंड पंप के लिए हम डाल रहे हैं उसमें क्या आएगा, उस पंप में क्या फ्लो करेगा मेरा, मिट हमारा सॉइल होगा प्लस Dust particles होगा, जितना भी डस्ट हो गया उसके अंदर, जैसे
Yes.
Yes sir.
पत्थर सब हो गया जो भी होगा, तो वो सब सारा फ्लो करेगा। तो वो भी जो पंप पाइप होगा जो बन, हम लोग अंदर डालेंगे, वो भी वियर रेसिस्टेंट पाइप होना चाहिए। वो हमारा फिर व्हाइट कास्ट आयरन का बनेगा, क्योंकि वहाँ पे वियर रेसिस्टेंट उसका अच्छा है, तो वहाँ पे वो जो पाइप बना हुआ होगा वो व्हाइट कास्ट आयरन का बना हुआ रहता है, ठीक है?
यस सर.
क्योंकि उसमें भी तो यही सब आएगा ना, सॉइल रहेगा, फिर बहुत सारा कंकड़ पत्थर सब रहेगा, तो वो सब भी तो फिर वियर करेगा उस पाइप को, तो उसके लिए हमें चाहिए वियर असिस्टेंट, तो वो व्हाइट कास्ट आयरन का बना देंगे हम लोग, ठीक है?
Okay
उसी तरह से देखो एक होता है बॉल मिल।
ये क्या होता है, एक मिल मतलब तीन रोलर होता है और रोलर के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ को पाउडर में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है? ये मिल क्या करता है, किसी भी चीज़ को पाउडर में बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो वहाँ पे भी वियर बहुत ज़्यादा आएगा, क्योंकि अगर मान लो हमें कोल का पाउडर बनाना है लेट सपोज़ कोल का पाउडर बनाना है, ठीक है? हम लोग इसका यूज़ करते हैं पाउडर फॉर्म में तो कोल को अगर पीसना है, पाउडर बनाना है उसको तो उसको हमको क्या करना पड़ेगा, रोलर से प्रेस करते हैं उसको, ठीक है? एक जगह पे हम लोग यहाँ पे कोल को रख दिए और ऊपर से एक रोलर से हम इसको प्रेस कर रहे हैं, ठीक है? तो यहाँ पे क्या होगा, जब ये कोल के साथ कांटेक्ट में आएगा तो यहाँ पे फिर से वियर होगा इसका, ये हमारा घिसे, घिसेगा, तो इसको हमें मज़बूत बनाने के लिए व्हाइट कास्ट आयरन से बनाते हैं, ठीक है? उसी तरह एक टर्म आता है एक्सट्रूजन नोजल, ये सब बहुत सारा टर्म है जो अभी क्लियर नहीं आया होगा, लेकिन एक्सट्रूजन प्रोसेस होता है नोजल। एक्सट्रूजन नोजल क्या होता है, ये इस शेप का होता है, नोजल इसको बोलते हैं। मतलब धीरे धीरे इसका एरिया अगर रिड्यूस कर रहा है किसी पाइप का तो उसे हम लोग नोजल बोलते हैं, ठीक है। अब इधर से हम लोग कुछ पास करवा रहे हैं और यहाँ से ये निकलेगा, ठीक है। तो जब यहाँ से वो पास होगा तो ये धीरे धीरे पास होगा। जैसे कभी देखोगे पाइप में जब पानी फ्लो करता है, अगर कोई पाइप में देखोगे पानी जो फ्लो करता है, पाइप के आगे तुम थोड़ा दबा दो तो देखना वो पाइप वो पानी बहुत तेजी से फेंकेगा, ठीक है। वो बहुत ही तेज वेलोसिटी से फेंकता है। कोई Pipe जब नल से लगा हुआ रहता है पाइप, तो उसका आगे का पोर्शन को थोड़ा सा प्रेस कर दो तो क्या होगा, उसका एरिया हम कम कर देंगे, तो वो क्या करेगा, बहुत तेजी से फेंकेगा, ठीक है।
Yes.
तो वैसा ही होता है जब हमें किसी मटेरियल को पास करवाना हो यहाँ पे, तो जैसे हम लोग एक्सट्रूजन प्रोसेस होता है उस वक्त क्या होता है, मटेरियल को हम लोग पास कर, करवाते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये जब यहाँ से पास करेगा तो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा फ्रिक्शन होगा, ठीक है। तो इस ये हमारा यहाँ पे फिर से ये पार्ट जो है वो वियर करेगा, तो वियर से बचाने के लिए उसको हम लोग व्हाइट कास्ट आयरन बनाते हैं। अब एक और एग्जांपल देख लो, सीमेंट मिक्सचर। ये तुम लोग देखे होगे, जो घर बनता है वहाँ पे cement mixture use mixer use किया जाता है। घर बनता है तो जितना भी हो गया, ईंट हो गया, सॉरी जो हमारा गिट्टी होता है, ठीक है, और उसके बाद उसमें बालू और उसमें सीमेंट हम लोग सबको मिक्स करते हैं एक साथ, और वही वाला घर बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो वहाँ पे जो मिक्सचर होता है, मिक्सचर जो बना हुआ रहता है गोल गोल घूमने वाला, वो हमारा व्हाइट कास्ट आयरन का बना हुआ रहता है, क्योंकि इसके अंदर जो फिर पार्ट, ये हमारा पत्थर हो गया, सैंड हो गया और सीमेंट हो गया, ये तीनों मिक्स होता है।
Yes sir.
ये तीनों जो मिक्स होगा तो यहाँ पे ये जो सॉलिड पार्टिकल्स है सैंड का और इसका, जो जिसे हम लोग गिट्टी बोलते हैं, वो दोनों क्या करेगा, इस उसके अंदर जो मिक्सचर का जो पार्ट्स होगा उसको वो रब करना चाहेगा। तो फिर से हम लोग व्हाइट कास्ट आयरन का बना देंगे तो उसका वियर स्टेटमेंट अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो ये कब देखे होगे, सीमेंट मिक्सचर देखा हुआ एग्जाम्पल है। उसके बाद ये जो स्लरी पंप हो गया, ये भी एक तरह से देखा हुआ एग्जांपल है। तो ये सब कुछ एग्जांपल से जहाँ से समझ सकते हो कि हमारा वियर हो रहा है, ठीक है। तो ये सब कुछ एप्लीकेशन हो गया व्हाइट कास्ट आयरन का। और इसका एक एप्लीकेशन और होता है कि हम लोग व्हाइट कास्ट आयरन का यूज मेलिएबल कास्ट आयरन बनाने के लिए यूज करते हैं। ये हम लोग देखेंगे कैसे मेलिएबल कास्ट आयरन हम लोग बनाते हैं व्हाइट कास्ट आयरन से, ठीक है। समझ में आ रहा है ना अंतर, समझ में आ रहा है कि ग्रे कास्ट आयरन और व्हाइट कास्ट आयरन में अंतर क्या है?
Yes sir.
प्रोसेसिंग कैसे कर रहे हैं वो एक हो गया, दूसरा कुछ प्रॉपर्टीज में कैसे अंतर हो रहा है वो हम लोग देख रहे हैं, ठीक है।
Yes sir.
तो यहाँ पे उसके बेसिस पे फिर एप्लीकेशन चेंज हो जा रहा है। तो हम लोग अभी ग्रे कास्ट आयरन देख चुके हैं। ग्रे कास्ट आयरन में ग्रेफाइट के फॉर्म में होता है, व्हाइट कास्ट आयरन में कंबाइंड फॉर्म में सीमेंटाइट के फॉर्म में होता है, ठीक है। कंबाइंड मींस आयरन और कार्बन यहाँ कंबाइंड होगा। ग्रे कास्ट आयरन में कार्बन क्या था, फ्री हो गया था, यहाँ पे वो कंबाइंड हो जा रहा है, ठीक है।